हाँ तो नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खा पी के मजे ले रहे होंगे। तो आइए आज की इस वीडियो में हम लोग देखते हैं क्लास 11th का, ठीक है, class 11th का अध्याय जो आप लोग का दो है, अध्याय दो क्या है? jeev jagat ka vargikaran, ठीक है। क्या है भैया? jeev jagat ka vargikaran, biological classification. इस अध्याय को एकदम जबरदस्त तरीका से हम लोग आज की इस वीडियो में खत्म करने वाले हैं। मतलब मेरे भाई आज का जो वीडियो होने वाला है, क्या होने वाला है? one shot video होने वाला है, शुरू से लेके अंत तक। अब कुछ लड़का सब कहेगा का सर जी कुछ छोड़ दिए हैं का? नहीं, बिल्कुल नहीं छोड़े हैं। एक एक चीज और एक एक कॉन्सेप्ट को हम लोग जबरदस्त तरीके से समझने वाले। लेकिन हाँ, मैं पहले ही बता रहा हूँ, वीडियो की शुरुआत में ही बता रहा हूँ, थोड़ा जो पहले मैं आप लोग को समझाऊंगा, हो सकता है किन्हीं भी किन्हीं बच्चे को कुछ कुछ चीजें नहीं समझ में आएगा। जब हम लोग डिटेल से जाएंगे ना उसके बाद तो एकदम मजा आ जाएगा, कहिए बाप रे सर गजब क्लास लाए, लेकिन लेट से लाए सर, इससे पहले आप एक महीना पहले जो है अध्याय एक का लिए हैं, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया जी। इससे अध्याय जो एक है पहला आप लोग का जीव जगत, ठीक है। देखो क्या है जीव जगत जो आप लोग का वो वाला अध्याय न खत्म हो चुका है, पूरा अध्याय का वीडियो one shot ही मिलेगा, दूसरा अध्याय का वीडियो one shot मिलेगा, जितने भी अध्याय हैं सबको हम लोग one shot में ही खत्म करेंगे। और हमारा पढ़ाने का स्टाइल कुछ अलग रहेगा, बस आप लोग को मेरे बात पे ध्यान देना है, पढ़ने समय बोर्ड पे, चलते समय रोड पे। ओके, एकदम पूरा का पूरा अध्याय आज इसकी इस वीडियो में हम लोग समझ लेंगे। जो बच्चा आ, ये वाला वीडियो नहीं देखे हैं जीव जगत वाला, मतलब class 11th का पहला अध्याय नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा आराम से। आप लोग जो है बैठ जाइए, उठना ना है जब तक हम नहीं छोड़ेंगे आपको, ठीक है। पूरा का पूरा वीडियो देखना आप लोग को, आ जाओ, ठीक है। सबसे पहले तो भाई यहाँ सब पर हो जीव जगत, ठीक है। इससे पहले पढ़े थे हम लोग जीव जगत पढ़े थे, लेकिन jeev jagat ka vargikaran क्यों सर, वर्गीकरण क्यों करना है मेरे भाई? वर्गीकरण इसलिए किया जाता है, वर्गीकरण अर्थात बांटना, इसलिए बांटा जाता है ताकि हमको अच्छी तरह से समझ में आ जाए, ठीक है। नहीं तो एक के में आलू दाल प्याज सब चीज मिला दीजिएगा तो कौन का सब्जी बोलिएगा जी, क्या चीज का सब्जी बना है पता चलेगा? नहीं पता चलेगा। इसलिए हम सबको बांटते हैं, तो उसी को कहा जाता है वर्गीकरण, ताकि हम लोग उसके बारे में अच्छी तरह से जान सके। ओके, तो आइए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं biological classification. सबसे पहले हम लोग क्या समझेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या समझेंगे, तो पहले तो इसको हम समझाते हैं, ठीक है। अरे भैया ये क्या हुआ, ये कुछ लोचा है, चलो लोचा तो है, चलो कोई नहीं, हम ठीक कर लेते हैं इसको, अगर ये होना चाहे तो हो जाएगा। अरे यार आ जा, चलो ये थोड़ा सा जो है ना पीडीएफ जो है थोड़ा ये गड़बड़ हो गया यहाँ पे, टेंशन नहीं लीजिएगा। आइए, लिखा है कि जीवों के वर्गीकरण के लिए सर्वप्रथम वैज्ञानिक मापदंडों का उपयोग अरस्तु ने किया। जीवों का वर्गीकरण के लिए सर्वप्रथम वैज्ञानिक जो था अरस्तु था, उसने मापदंडों का क्या किया, उपयोग किया। उसके बाद अरस्तु ने पादप को जो है तीन भाग में बांटा। अरस्तु जी आए, बोले पादप जो है भैया पेड़ पौधा जो है उसको तीन भाग में बांट दिया है, बांट दिया। कौन कौन सा भाग सर? तो देखिए ना, साग, झाड़ी, वृक्ष। मतलब साग किसको कहते हैं? अरे साग समझते हैं, पालक वाला, बथुआ वाला जो साग खरीदते हैं उसको अलग बांट दिया। हरे छोटे पौधे को जो है उसने अलग बांट दिया, ठीक है। साग में हरे छोटे पौधे जैसे पालक, मेथी, धनिया, ये कौन बांटा है जी? अरस्तु जी ने बांटा है। अरस्तु जी ने क्या किया? पादपों को तीन भागों में वर्गीकृत किया, ठीक है। और सबसे पहला जीवों का वर्गीकरण के लिए सर्वप्रथम जो वैज्ञानिक था वो कौन था भैया? अरस्तु। अरस्तु ने क्या किया? पेड़ पौधे को मतलब पादप को जो है तीन भाग में बांट दिया। मतलब छोटका वाला जो है साग जो उग जो होता है, साग उग खाए ना जी, हाँ, बथुआ का, मेथी का, धनिया का, धनिया का तो चटनी बनाते हैं, है कि नहीं, <clears throat> पालक का, इस सब को जो है एक भाग में रखा गया, उसको साग में रखा गया। अरे भैया झाड़ी का होता है, झाड़ी समझते हैं? हाँ, झाड़ी एकदम इतने इतने का गाछ होगा, समझे, इतने इतने का गाछ होगा ना, ऐसे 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 रहेगा। अब बड़ा इसमें झाड़ी तारी रहता है, ठीक है। अब देखो ये सब क्या है, झाड़ी है, ये क्या है, झाड़ी है। चिड़िया घर जाइएगा, ये झाड़ी के तरीब नहीं मत जाइएगा, काहे कि वहाँ पे रहता है भूकंप हो जाता है। कभी कभी देखिएगा चिड़िया घर में जाइएगा तो लड़का लड़की वहीं पे बैठल रहता है, मतलब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बैठल रहता है। चलो भैया उसको छोड़ दो। तो मेहंदी हो गया, गुलाब हो गया, उसको क्या बोलेंगे, झाड़ी बोलेंगे। फिर अरस्तु जी ने दिमाग लगाया कि ओकरा से जो बड़ा बड़ा गाछ है, वृक्ष है, उसको क्या कहेंगे सर? तो उसको क्या कहेंगे, वृक्ष कहेंगे। मतलब उसको किस भाग में रखा, वृक्ष में। मतलब उसको काष्ठीय तना वाले जितने भी वृक्ष है, जैसे भैया बरगद हो गया, पीपल हो गया, आम हो गया, नीम हो गया, इसको किस में रखा, वृक्ष में। तो याद हुआ कि अरस्तु जी ने पादपों को तीन भाग में वर्गीकृत वर्गीकृत किया। साग, साग बोलिएगा, ठीक है, साग मत बोलिएगा, देसी भाषा में साग बोलते हैं। साग, झाड़ी, वृक्ष। साग में क्या हो गया, पालक, मेथी, धनिया। और झाड़ी में क्या हो गया, मेहंदी, गुलाब, ठीक है। वृक्ष में क्या हो गया, जो काष्ठीय है, जैसे आप यहाँ पे कोई भी वृक्ष ले, बरगद ले लीजिए, पीपल ले लीजिए, आम ले लीजिए, नीम ले लीजिए, ये सबको कहाँ रखा है, तो कहाँ रखा है सर, वृक्ष में रखा है। ये सब वृक्ष है, ये सब क्या है, शाक झाड़ी है। समझ में आया? ओके, आगे बढ़े, आगे बढ़े, इतना समझ में आ गया तो आगे बढ़े। और हाँ, जल्दी से एगो लाइक मार दीजिए पटाख से। तो चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं अरस्तु ने जंतु जो प्राणी थे, अरस्तु जी ने जो जंतु प्राणी थे उसको भी वर्गीकृत किया। पादप को कितना भाग में बेटा? तीन भाग में, शाक, झाड़ी और वृक्ष। और अरस्तु जी ने फिर क्या किया कि अरस्तु ने प्राणियों को आरबीसी, आरबीसी क्या होता है सर? रेड ब्लड सेल, समझ में आ गया होगा आप, रेड ब्लड सेल को आरबीसी बोला जाता है, कि उपस्थिति एवं अनुपस्थिति के आधार पर दो भाग में बांटा गया। सर जी नहीं समझ में आया आरबीसी, फिर से बताइए ना सर, रेड ब्लड सेल क्या होता है सर? अरे भैया तुम्हारे ये हथवा काटेंगे तो क्या निकलेगा? खून निकलेगा। कहेंगे सर इसमें खून निकलेगा, काहे कि हमारे अंदर क्या है? आरबीसी है। एगो मच्छर देखते हैं जो आके पट से काटता है, वो खून चूसने के लिए आता है, उनके पास जो है आरबीसी होता ही नहीं, दूसरे पे आके चूस लेता है, उनके पास आरबीसी नहीं होता। तेलचट्टा देखे, तेलचट्टा का अपना खून नहीं होता है, समझे? जैसे मच्छर का हो गया, मच्छर के अंदर हीमोग्लोबिन होता ही नहीं है भाई, ठीक है, हीमोग्लोबिन नहीं होता, उनके अंदर खून नहीं होता, दूसरा का खून चूसते रहता है, है कि नहीं? तो देखो यहाँ पे आप लोग समझिएगा, जो अरस्तु जी तो प्राणियों के, प्राणियों को आरबीसी मतलब जिसमें ब्लड होगा और जिसमें ब्लड नहीं होगा, मतलब आरबीसी जिसमें अनुपस्थित होगा, उपस्थिति होगा, उसको दो भाग में बांटा है। अब इसको पढ़िएगा, इने इमा है, ठीक है, इने इमा है, ये जो है इने इमा है और ई जो है एने इमा है। ध्यान दीजिएगा, दोनों शब्द को एक ही जैसे मत पढ़िएगा। ये क्या है? इने इमा है, और ये क्या है? इने इमा है। ई इने इमा और ए ने एने इमा, ठीक है, एने इमा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है भैया? आरबीसी उपलब्ध होता है, और इसमें क्या होता है? आरबीसी अनुपस्थित रहता है, इसमें रहबे नहीं करता है। समझिएगा, उच्च श्रेणी के जितने भी जीव हैं, जैसे मनुष्य हो गया, गाय हो गया, भैंस हो गया, कुकुर हो गया, इस सब में जो है आरबीसी उपलब्ध रहता है, समझे, इसमें खून रहता है। अब निम्न श्रेणी के जो हैं, निम्न श्रेणी जैसे तिलचट्टा हो गया, मक्खी हो गया, मच्छर हो गया, एकरा शरीर में खून नहीं रहता है। हालांकि कोई भी बच्चा एक बार ट्राई कर लेना, मक्खियों के देह में खून नहीं रहता, मारिएगा खून नहीं निकलेगा। मच्छर मारिएगा जहां, वो आप ही का पिया हुआ खून रखता है शरीर में ऊपर में, समझ में आया? और भी हम लोग डिटेल से समझेंगे। अब बेटा एक बात बताओ, पादप को कितने भाग में? तीन भाग में सर, शाक, झाड़ी, वृक्ष, ठीक है। और जंतु को कितने भाग में? दो भाग में। कौन कौन सा भाग सर? इने इमा और एने इमा, इने इमा और एने इमा, दो भाग में बांटा। एने इमा में सर आरबीसी अनुपस्थित रहता है और इने इमा में जो सर आरबीसी जो है उपस्थित रहता है। सीधी बात, खून रहता है और खून नहीं रहता है। ओके, आइए आगे हम लोग बढ़े।
चलो भैया आगे हम लोग बढ़ते हैं द्वि पद्धति, two kingdom system, two kingdom system. अब ये समझिए, अब ये क्या है, अब जो है खेल यहीं से शुरू होता है, ठीक है, यहीं से शुरू होता है। हालांकि देखो एक, एक डेढ़ महीने हुआ होगा चैप्टर वन डाले थे, एक लाख साठ हजार बच्चा देख लिया है, ठीक है। और बच्चा कमेंट कर रहा है सर जल्दी जल्दी डालिए ना। देखिए जब भी हम आएंगे ना तो आंधी तूफान सबको लाएंगे, बात समझ में आ रहा है कि मतलब इतना अच्छा तरह से आप लोग को पढ़ा देंगे कि भूलने का कोई ज़रूरत ही नहीं, दोबारा पढ़ने का कोई ज़रूरत नहीं। इसलिए इत्मीनान से वेट कीजिए, हम पूरा आप लोग का सिलेबस कंप्लीट करवाएंगे, इतना तो भैया विश्वास कर लीजिए। आइए देखिए, ये जो है द्विजगत पद्धति केरोलस, ठीक है, केरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक कौन, स्टेमा नेचुरी में अभिलेख किया। द्विजगत पद्धति के अनुसार जीवों को दो जगत में वर्गीकृत किया। अब ये जो है केरोलस लीनियस, कौन, द्विजगत पद्धति कौन दिया था, याद रखना इसमें इतना ही, केरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक स्टे, <clears throat> स्टेमा नेचुरी में अभिलेख किया है। द्विजगत पद्धति के अनुसार उसने क्या किया, जीवों को दो भाग में, दो जगत में वर्गीकृत किया। आइए आगे हम समझते हैं, आगे समझते हैं द्विजगत पद्धति, टू किंगडम सिस्टम, ठीक है। ये किसने किया है, अभी जस्ट बताएं, याद है जी, किसने किया, केरोलस लीनियस। किसने किया है, केरोलस लीनियस। क्या किया इसने, एक जगत प्लांटी दिया और एक जगत एनिमिलिया दिया, ठीक है, एक जगत प्लांटी दिया और जगत एनी एनिमोलिया दिया, ठीक है। इसमें जो है जगत प्लांटी में किसको रखा, पादप को रखा, और जगत एनिमिलिया में किसको रखा, जंतु को रखा। क्या किया, जंतु को रखा। और आप लोग को याद रहना चाहिए सारा का सारा चीज। आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे हम लोग देखते हैं नोट करके, द्विजगत पद्धति पोकोरियोटिक, ठीक है, पोकेरियोटिक यूकैरियोटिक, ठीक है, पोकेरियोटिक और यूकैरियोटिक एक कोशिका है और बहु कोशिका। अब कुछ बच्चा के जो है अभी दिमाग में उड़ गया होगा, सर जी पढ़ दिए पोकेरियोटिक क्या होता है, यूकैरियोटिक क्या है, यही से ना बोले क्या अभी आपको हम ये चीज नहीं समझाएंगे। काहे नहीं समझाइएगा सर जी, हाँ बाद में समझाएंगे, काहे कि इसके बारे में पूरा डिटेल से आगे लिख रखे हैं, तो काहे ला अभी समझाए, तो अभी निकलने दीजिए। देखो बहुकोशिका किसको कहते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे कोशिका हो उसको क्या कहेंगे, बहुकोशिका। प्रकाश संश्लेषी, अप्रकाश संश्लेषी इत्यादि के माध्यम, ठीक है, मध्य अंतर स्पष्ट नहीं कर पाता था। भैया हो जब दो जगत पद्धति दिया ना तो इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ भैया, सब अपना अपना दे रहा था, इसमें क्या हुआ, इसमें क्या हुआ, द्विजगत पद्धति पोकरियोटिक, ठीक है, पोकरियोटिक और यूकैरियोटिक एक कोशिका और बहुकोशिका और प्रकाश संश्लेषण, जो प्रकाश संश्लेषित करता है और प्रकाश संश्लेषित इत्यादि का मध्य दोनों के बीच में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाता था, अतः इस जीवों को वर्गीकरण को पर्याप्त नहीं माना गया। बोला ये नहीं मानेंगे। अब क्या आएगा? त्रिपद्धति। क्या आएगा? त्रिजगत पद्धति, थ्री किंगडम सिस्टम। अब इसमें क्या आया? जगत प्रोस्टिटा, ठीक है, जगत प्रोस्टिटा और जगत प्लांटी और जगत एनिमोलिया, ठीक है, जगत एनिमिलिया होता है, मोलिया लिखा हुआ, जगत प्रोस्टिटा, जगत प्लांटी, जगत एनिमिलिया। अब ई के दिया है सर, ई दिया है कौन? त्रिजगत पद्धति को प्रतिपादन किसने किया था? हेकल। किसने किया था? हेकल ने किया था। इसमें क्या गड़बड़ी हुआ सर? इसमें भी गड़बड़ी हुआ और बन गया, और बन गया, क्या बन गया फिर? चतुर्थ चतुर्थ जगत पद्धति आया, मतलब फोर किंगडम सिस्टम। यहां पे आप लोग को थोड़ा भी कंफ्यूज मत होना मेरे भाई, शांति से सुनो ना, आगे टॉपिक जो शुरू होगा ना मजा आएगा। पहले इसको खत्म कर लेते, ठीक है। उसने क्या किया? चतुर्थ जगत पद्धति में क्या आ गया? जगत मोनेरा आ गया, जगत प्रोस्टिटा आ गया, ठीक है, प्रोस्टिटा आ गया, और जगत प्लांटी आ गया, और जगत एनिमिलिया आ गया। क्या आ गया? जगत एनिमिलिया आ गया। जगत मोनेरा, जगत प्रोस्टिटा, जगत प्लांटी, जगत एनोमिलिया। चतुर्थी जगत पद्धति किसने दिया सर? किसने प्रतिपादन किया? कॉपलैंड ने। किसने प्रतिपादन किया? कॉपलैंड ने। अब समझ में आया? अभियो ने एगो और किया है। आ जाइए ना, आप देखते हैं पांच जगत पद्धति, फाइव किंगडम सिस्टम। अब ई के दिया सर, इसके बारे में समझिए। इसका प्रतिपादन जो था आर एच वी विटकर ने किया था। कब किया था? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में किया था, ठीक है। और प्रचलित और सर्वमान्य जीवों का वर्गीकरण है, ये जो है प्रचलित हो गया। ये जो अंत में दिया ना पांच गो, ये पद्धति जो है काम कर गया, सर्वमान्य हो गया। ये भी ज्यादा कुछ नहीं किया, ये वो बढ़ा दिया। क्या बढ़ा दिया इसने? क्या किया इस वर्गीकरण के आधार क्या किया? जीवों का आकारिकी पे किया, जीवों के आकार पर वर्गीकरण किया, जीव जो कोशिका होती है उनकी संरचना पे इनको विभाजित किया, अलग किया, और कोशिका कोशिकीय प्रकार पे उसने विभाजित किया। कोशिकीय भित्ति क्या है, पोषण की भित्ति क्या है, पोषण दोबारा गया पोषण, प्रजनन की विधि क्या है, इस वर्गीकरण का आधार जो है यही सब है। आप लोग ये नोट कर लीजिए। आगे हम थोड़ा बढ़ते हैं तो आपको दिखाते हैं यहाँ पे पांच जगत पद्धति, फाइव किंगडम सिस्टम में क्या जुड़ा। जगत मोनेरा था जी, जी जगत मोनेरा था सर, जगत प्रोस्टिटा था सर जी। अब यहाँ पे देखो फंजाई और जगत प्लांटी और जगत एनोमिलिया, ठीक है, एनिमिलिया, सॉरी एनिमिलिया। आ, अब देखिए यहीं से शुरू होगा। हो भैया, ये जो दूसरा अध्याय है ना आपका, समझिए ये हम लोग को पूरा पढ़ना होगा, ठीक है, बहुत है इनमें।
अगर इस अध्याय को आप कंप्लीट रूप से नहीं पढ़ते हैं तो तीसरा अध्याय नहीं समझ में आएगा, ये भी सोच लीजिए। देखो पांच जगत पद्धति में क्या होता है, जगत मोनेरा, जगत प्रोस्टिटा, प्रोस्टिटा, फंजाई, जगत प्लांटी, जगत एनिमिलिया। अब इसमें जो है प्रोकैरियोटिक जीव है और इसमें क्या है, जगत प्रोस्टिटा में क्या देखें, प्रोस्टिटा में क्या देखेंगे, एक कोशिकीय यूकैरियोटिक, और फंजाई में किसके बारे में समझेंगे, मृतपोषी कवक, और जगत प्लांटी में पेड़ पौधे के बारे में समझेंगे, और जंतु जगत एनिमिलिया में क्या समझेंगे, किसके बारे में, जंतु के बारे में। तो मेरे भाई साहब आप समझिएगा, सर जी इसके बादो कोनो पद्धति आया, किंगडम आया, जी बिल्कुल, छठा भी आया। छठा में क्या किया, ये जो है आपका जगत मोनेरा को दो भाग में बांट दिया है। आइए दिखाते हैं वो भी आपको। आइए, छह जगत पद्धति, सिक्स किंगडम सिस्टम कार्ल वाज ने दिया था। किसने दिया? कार्ल वाज ने दिया था, 1977 में ही दिया था। इसमें अधिक सर्वमान नहीं है, ये जो है अधिक सर्वमान नहीं है, पांचवें है, ठीक है, पांचवें है। इसमें सिर्फ इसने क्या किया, मोनेरा को दो भाग में विभक्त कर दिया। मोनेरा को क्या किया, दो भाग में विभक्त कर दिया, <clears throat> आर्की बैक्टीरिया और आग बैक्टीरिया, ठीक है, आर्की बैक्टीरिया और आग बैक्टीरिया, और यहाँ पे है युव युवे बैक्टीरिया, जिसका जो क्या हो जाता है, प्रोकैरियोटिक में आता है, ठीक है। इस ज्यादा चेंजिंग नहीं किया गया उसे, सिर्फ मोनेरा को दो भाग में बांट दिया। यूकैरियोटिक क्या होता है, यूकैरियोटिक क्या होता है, प्रोस्टिटा, यूकैरियोटिक में क्या किया समझिएगा एक एक चीज को मैं आप लोग को बताता हूं। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों, तो इस मोनेरा को क्या किया, आर्की बैक्टीरिया और आग बैक्टीरिया, यूवे बैक्टीरिया को किस क्या किया, प्रोबैक्टीरिया में रखा। किसको, सॉरी प्रोबैक्टीरिया बोलते हैं, प्रोकोरियोटिक में रखा, प्रोकोरियोटिक में रखा। और जो यूक यूकैरियोटिक जो है उसमें प्रोस्टिटा, जगत फंजाई, जगत प्लांटी और जगत एनिमिलिया, वैसे भी सर्वमान नहीं है। छह जगत पद्धति किसने दिया, याद रखिएगा कार्ल वाज ने दिया, 1977 में दिया, लेकिन ये सर्वमान नहीं है। इसमें सिर्फ जो है मोनेरा को दो भाग में विभाजित कर दिया। कौन कौन से भाग में, एक पो पोकरियोटिक सॉरी पोकरियोटिक और यूकैरियोटिक में विभाजित कर दिया। प्रोकैरियोटिक में क्या किया, आरके बैक्टीरिया और आग बैक्टीरिया जिसको बोलते हैं, और दूसरा यूवे बैक्टीरिया, ठीक है, यूवे बैक्टीरिया को रखा। और यूकैरियोटिक में क्या किया, प्रोस्टिटा, जगत फंजाई, जगत प्लांटी और जगत एनिमिलिया को रखा। बस इतना ही चेंज किया, वैसे भी ये सर्वमान नहीं है उतना, ठीक है। तो हम लोग जो है एक एक करके इन सभी के बारे में समझ लेंगे। याद है आपको जो पांच जगत पद्धति दिया, किसने दिया, पांच जगत पद्धति किसने दिया, आर एच विटकर ने। क्या दिया, आर एच विटकर ने।
व्हिटकर ने। आइए आगे हम लोग समझ लेते हैं, यही सब के बारे में हम लोग को पढ़ना है। जगत मोनेरा, फिर जगत प्रोस्टिटा, फंजाई, जगत प्लांटी, जगत एनिमिलिया, ठीक है, एनिमिलिया, इन्हीं सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले यहां से आपकी क्लास जो है शुरू होती है, किसके साथ? जगत मोनेरा के साथ। आइए समझते हैं, ठीक है, आइए समझते हैं हम लोग जगत मोनेरा। जगत मोनेरा इस जगत के अंतर्गत सभी प्रोटिक एक कोशिकीय जीवों को रखा गया। जगत मोनेरा में क्या किया, जितने भी प्रयोग प्रोक्योर <coughs> प्रोकैरियोटिक जितने भी है जगत मोनेरा, इस जगत के अंतर्गत सभी प्रोकैरियोटिक और एक कोशिकीय जीव को रखा गया। किसमें? जगत मोरे जगत मोनेरा में। सभी विषाणु बैक्टीरिया को इस जगत, ये जो जगत है, जगत मोनेरा जो है आपका, जो ये जगत मोनेरा है, समझिएगा, ठीक है, जगत मोनेरा, जगत मोनेरा, ठीक है, जगत मोनेरा में जो है सभी प्रोटिक, सभी प्रोकैरियोटिक, सभी प्रोकैरियोटिक, थोड़ा मेरा प्रोनाउंस सही नहीं होता इसका, आप लोग इग्नोर करना, ओके। चलो अब इसी जगत मोनेरा में ही क्या क्या जितने भी विषाणु आते हैं, जितने भी जीवाणु, सॉरी जीवाणु, जीवाणु बैक्टीरिया आता है, सब इसी में रखा गया। बैक्टीरिया जो है सब इसी में रखा गया। जगत मोनेरा में सभी प्रोकैरियोटिक और जीवाणु बैक्टीरिया को रखा गया। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं प्रोकैरियोटिक को। वैसे कोशिका प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक किसको कहेंगे, आप लोग पूछ रहे थे ना, अब समझ लीजिए। वैसे कोशिका जिसमें वास्तविक केंद्रक उपस्थित नहीं होता है, उदाहरण के लिए जैसे बैक्टीरिया हो गया, साइनोबैक्टीरिया में पाया जाता है। वैसे कोशिका जिसमें वास्तविक रूप से जो है केंद्रक जो है नहीं रहता है, जिसमें केंद्रक जो है नहीं रहता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्रोकैरियोटिक। क्या बोलते हैं? प्रोकैरियोटिक बोलते हैं। ओके, वो कौन कौन से आ जाता है? बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया में नहीं पाया जाता है। और यूकैरियोटिक कोशिका वैसी कोशिका जिसमें वास्तविक केंद्रक उपस्थित होता है उसे यूकैरियोटिक कोशिका कहते हैं। जैसे इसमें कोशिका केंद्रक जो है ऊपर उपलब्ध है ना जी, ये देखिए इसमें क्या है, केंद्रक है, है कि नहीं। आगे और भी समझाएंगे आप लोग को, जैसे जंतु हो गया, पादप हो गया, इस सब में पाया जाता है। वैसे कोशिका जिसमें वास्तविक केंद्रक उपस्थित नहीं होता है उसको प्रोकैरियोटिक कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रोकैरियोटिक कहते हैं। और यूकैरियोटिक किसको कहते हैं? जिसमें वैसे कोशिका जिसमें वास्तविक केंद्रक उपलब्ध हो उसे ही हम लोग क्या कहेंगे? यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक कोशिका कहेंगे। ओके, आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे बैक्टीरिया आवास। बैक्टीरिया आवास जो है, आवास मतलब क्या होता है, रहता, कहाँ रहता है। जैसे कि भैया हम लोग घर में रहते हैं तो वो लोग का भी कहीं ना कहीं बकरियों का घर होता है ना जी, शेर का भी घर होता है। तो वही मोनेरा जगत के जीव सर्वव्यापी होते हैं। मोनेरा जगत के जो जीव होते हैं सर्वव्यापी होते हैं, मतलब सभी जगह रहते हैं। अर्थात इस जगत के जीव अत्यंत विपरीत परिस्थितियों में भी पाए जाते हैं। जहां पे भैया अगर ऑक्सीजन नहीं भी है, जहां पे जिसकी तापमान अधिक भी है, जो बहुत ज्यादा ठंडा भी है, बहुत ज्यादा गर्म भी है, जहां पर आप रह नहीं सकते, वहां पे भी जगत मोनेरा का जो है जीव पाया जाता है। जैसे गर्म झरना में हो गया, मरुस्थल में हो गया, बर्फ में हो गया, गहरे समुद्र में हो गया, परजीवी में हो गया। तो बैक्टीरिया का जो आवास अगर बोल पूछे तो बताना है मोनेरा जगत के सभी जीव सर्वव्यापी होते हैं, अर्थात इस जगत के जीव अत्यंत विपरीत परिस्थिति में भी रहते हैं, जैसे गर्म झरना हो गया, मरुस्थल हो गया, बर्फ हो गया, गहरे समुद्र हो गया, परजीवी हो गया। ओके, आइए आकार की बात करें हम लोग। आकार जो है इसका कितना है, तीन दशमलव पांच माइक्रोमीटर, तीन दशमलव पांच माइक्रोमीटर सबसे छोटा मनो मोनेरा जगत का जीव है, ठीक है, सबसे छोटा मोनेरा जगत का जीव है माइक्रो, ठीक है, माइक्रोपल्मा, ठीक है, सॉरी माइक्रोप्लामा, याद रखिएगा। सबसे छोटा मोनेरा जगत का जो जीव है कौन सा है, माइक्रोप्लामा, जो जीरो दशमलव तीन माइक्रोमीटर का होता है। कितना, जीरो दशमलव तीन माइक्रोमीटर का होता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे जगत मोनेरा। हम लोग जगत मोनेरा ही पढ़ रहे थे, जगत जगत मोनेरा पढ़ लिए और बैक्टीरिया आवास भी पढ़ लिए। ओके, अब देखो इसको, इसमें जो है आग बीजाणु, ठीक है, आग बीजाणु जो आर्की आर्की बैक्टीरिया में आता है, इसको आर्की बैक्टीरिया भी कहा जाता है। यूके बैक्टीरिया, ठीक है, यूके बैक्टीरिया जो वास्तविक जीवाणु है, यहाँ पर गलत लिखा गया। साइनोबैक्टीरिया, माइक्रोप्लाज्मा, ठीक है, माइक्रोप्लाज्मा, इसको नील हरित शैवाल बोला जाता है। साइनोबैक्टीरिया को नील हरित शैवाल बोला जाता है। यूके बैक्टीरिया को वास्तविक जीवाणु और आग जीवाणु आर्की, ठीक है, आर्की बैक्टीरिया को बोला जाता है। तो हम लोग जो है एक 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 करके सबके बारे में पढ़ेंगे, आग जीवाणु के बारे में पढ़ेंगे। आइए सबसे पहले देख लेते हैं आग बैक्टीरिया जो होता है, जिसे आर्की बैक्टीरिया भी बोला जाता है। आर्की बैक्टीरिया प्राचीन जगत जीवाश्म, ठीक है, प्राचीन जगत जीवाश्म में ये पाए जाते थे, ठीक है, प्राचीन जगत पुराने वाले समय में, ठीक है, तीन दशमलव पांच से तीन दशमलव आठ वर्ष जो है पूर्व ये पाए जाते थे, ठीक है, जो जगत पुराना है, इतना जीवाश्म जो है पुराना है। अब ये चीजें अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है तो अभी छोड़िए इसको, इस पॉइंट को। अत्यंत विपरीत या प्रतिकूल परिस्थिति में भी पाए जाते हैं। आर्की बैक्टीरिया में कोशिका भित्ति यूवे बैक्टीरिया, ठीक है, यूवे बैक्टीरिया में भिन्न होती है, अर्थात इसकी कोशिका भित्ति में प्रोप्टी प्रोप्टिडोग्लाइकेन, ठीक है, प्रोप्टिडोग्लाइकेन अनुपस्थित होता है, अतः इसकी कोशिका भित्ति जटिल पॉली पॉलीसेक्राइड एवं प्रोटीन की बनी होती है। अब यहाँ पे आप लोग समझिए, ये जो होता है आग बैक्टीरिया जो होता है, आर्की बैक्टीरिया इसको बोला जाता है, जो बहुत सारे पुराने जीवाश्म है उसमें ये ज़्यादातर पाए जाते हैं, जहाँ पे लोगों का रहना संभव नहीं है, लोगों का जीवों का रहना संभव नहीं है, उस परिस्थिति में भी जो है ये बैक्टीरिया रहते हैं, ये बैक्टीरिया रहते हैं, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ आर्की बैक्टीरिया में कोशिका भित्ति जो है, ये कोशिका जो भित्ति होता है, ये कोशिका भित्ति जो है यू बैक्टीरिया में भिन्न होता है। उसमें क्या होता है, यू बैक्टीरिया में क्या होता है, भिन्न होता है, अर्थात इसकी कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकेन, ठीक है, पेप्टिडोग्लाइकेन अनुपस्थित होता है, अतः इसकी कोशिका भित्ति जटिल क्या होता है, जटिल पॉलीसेक्राइड एवं प्रोटीन की जो है बनी होती है। किस चीज की बनी होती है, प्रोटीन की बनी होती है। किस चीज की बनी होती है, प्रोटीन की बनी होती है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आ, आग बीजाणु को की आग बीजाणु की कोशिका, ठीक है, कोशिका झिल्ली में शाखित लिपिड, ये जो शाखित लिपिड जो होता है ना, समझिएगा, लिपिड, शाखित लिपिड में जो है क्या होता है, मतलब वसा, वसा प्लस प्रोटीन, क्या होता है, वसा प्लस प्रोटीन की श्रृंखला को कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, लिपिड कहते हैं। लिपिड आप लोग को समझ में आया। आग बीजाणु की कोशिका झिल्ली में शाखित लिपिड श्रृंखला पाई जाती है, यही कारण है कि आग बीजाणु, ठीक है, आग बीजाणु अक्रिय, सॉरी, आर्की बैक्टीरिया अत्यंत विपरीत या प्रतिकूल परिस्थिति में भी रह सकते हैं, क्योंकि उसमें जो है लिपिड पाया जाता है। लिपिड में क्या होता है सर, वसा और प्रोटीन होता है। इसी वजह से जो है आर्की बैक्टीरिया, ठीक है, आर्की बैक्टीरिया अत्यंत विपरीत, अत्यंत विपरीत प्रतिकूल परिस्थिति में भी वो रह लेते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं आर्की बैक्टीरिया के अत्यंत निम्न जीवाणु को भी शामिल किया गया। आर्की बैक्टीरिया के अंतर्गत जो निम्न श्रेणी के जो जीवाणु हैं उसको भी शामिल किया गया है। आइए थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं उसको भी। हम्म, वैसे लंबा आप लोग का क्लास होगा, टेंशन मत लीजिए। आइए देखते हैं मेथेनोजेन, ठीक है, मेथेनोजेन जो मीथेन जैसे सी एच फोर हो गया, मीथेन का क्या होता है, सी एच फोर गैस उत्पन्न करता है। जैसे हेलोफिल, हेलोफिल्स जो है अत्यंत लवणीय, लवणीय मतलब NaCl मतलब नमक की उपस्थिति जहां होती है, परिस्थितियों में भी पाए जाने वाला जीवाणु है। एक होता है थर्मो एसिडोफिल्स, ठीक है, एसिडोफिल्स हाई टेम्परेचर में पाए जाने वाला जीवाणु। आर्के बैक्टीरिया के अंतर्गत निम्न जीवाणु को भी शामिल किया गया। पहला मैंने आप लोग को बताया मेथेनोजेन, जो मीथेन, जो मीथेन जैसे सी एच फोर गैस जो है उत्पन्न करता है। दूसरा हो गया हेलोफिल्स, हेलोफिल्स जो है अत्यंत लवणीय परिस्थिति में पाए जाने वाला जीवाणु है। और होता है थर्मो एसिडोफिल्स, थर्मो एसिडोफिल्स जो हाई टेम्परेचर में पाए जाने वाला क्या है, जीवाणु है। बोलो यहां तक क्लियर हुआ? आइए अब हम लोग समझ लेते हैं। सबसे पहले एक एक करके हम लोग समझेंगे। मीथेन जो होता है मेथेनोज, ठीक है, ये जो है सी एच फोर मतलब मीथेन गैस को उत्पन्न करता है। और हेलोफिल्स जो है क्या होता है, लवणीय परिस्थिति में भी रह जाता है। और थर्मो एसिडोफिल्स जो है हाई टेम्परेचर में पाए जाने वाला क्या है, जीवाणु है। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेंगे मेथेनोजेन, ठीक है, क्या समझ लेंगे, मेथिने मेथेनोजेन, क्या समझ लेंगे, मेथेनोज, ठीक है, मेथेनोजन, ठीक है, मेथो सॉरी बोलते बोलते लटपटा जाता है, मेथेनोजेन, ठीक है, नाम ही बायोलॉजी में कुछ अलग अलग टाइप का है। रूमिनेट पशु जैसे गाय हो गया, रूमिनेट पशु किसको कहेंगे, गाय हो गया, भैंस के अमाशय में पाया जाता है। ये जो होता है मेथेनोजेन, ये किसमें पाया जाता है, पशु में बात करें तो गाय भैंस के अमाशय में पाया जाता है। देखिएगा गाय के गोबर में गैस निकलता है, गाय भैंस के गोबर से गोबर गैस का पहले जो है प्रचलन चला था, अभी भी कहीं कहीं होता है। गोबर में उपस्थित सेल्यूलोज की किण्वन के कर किण्वन कर मीथेन गैस बायोगैस का निर्माण करते हैं। अब समझ में आया आप लोग को? अरे भैया ये तो लौके नहीं किए थे तो बड़का माहौल खराब हो जाता। आ जाइए, ओके, ये चीज समझ में आया आप लोग को, ये चीज समझ में आ गया ना आप लोग को। तो बोलेंगे मेथेनोजेन जो है किसमें पाया जाता है, गाय भैंस के अमाशय में पाया जाता है। और भैया वहां पे भोजन का पाचन होता है तो गोबर में जो है उपस्थित क्या होता है, सेल्यूलोज होता है। और सेल्यूलोज का किण्वन कर मीथेन गैस बायोगैस का निर्माण करता है। दलदली क्षेत्रों में मिथेनोजेन पाए जाते हैं तथा CO2 carbon dioxide CH4 methane बदल देते हैं। क्या करते हैं, बदले जाते हैं। उदाहरण के लिए समझ लीजिए मेथेनोजोकोल्स, ठीक है, मेथेनोकोल्स और रूमिकोल्स सेल्यूलोज से कोशिका भित्ति बनती है। सेल्यूलोज से क्या होता है, कोशिका भित्ति बनता है और कोशिका भित्ति पादपों में पाया जाता है। पादपों में जो है क्या पाया जाता है, पादपों में जो है क्या पाया जाता है, कोशिका भित्ति, इसी को बोला जाता है कोशिका, ठीक है, कोशिका भित्ति पाया जाता है। क्या पाया जाता है, कोशिका भित्ति पाया जाता है। ओके, <clears throat> तो अब आप लोग को ये चीज समझ में आया जी। कहेंगे सर मेथेनोजेन जो है गाय जो होते हैं, भैंस जो होते हैं, उसके आमाशय में पाया जाता है। चलो भैया क्लियर है। और गोबर में जो क्या उपस्थित होता है, सेल्यूलोज उपस्थित होता है। सर सेल्यूलोज का जो है किण्वन करके मीथेन गैस का और बायोगैस का निर्माण करते हैं। दल दलदली क्षेत्रों में भी मिथेनोजेन पाए जाते हैं तथा CO2 और CH4 मतलब मीथेन गैस में बदला जाता है। उदाहरण के लिए मैंने आप लोग को बताया मेथेनोकोल्स, ठीक है, मेथेनोकोलस और रूमिकोलस। सेल्यूलोज से कोशिका भित्ति बनाई जाती है। कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? पादप में पाया जाता है। पादप बोले तो बेटा पेड़ पौधा। ओके, आज ही आगे हम लोग समझते हैं हेलोफिल्स। हेलो हेलोफिल्स वो वाला मत समझिएगा, वो वाला हेलोफिल्स मत समझिएगा। ये जो है बेटा क्या अत्यंत लवणीय, मतलब जहां पे NaCl, NaCl, NaCl जो होता है वहां पे ये पाया जाता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं समुद्र में, कहाँ समुद्र का जो पानी होता है कैसा होता है? लवणीय होता है, लवणीय होता है, ठीक है। समुद्र लवणीय होता है और खरा भी होता है, मीठा भी होता है जिसको बोला जाता है। ये जीवाणु वहीं पाया जाता है। उदाहरण के लिए समझ लीजिए हेलोकोल्स, ठीक है, हेलोकोक्स, याद रखिएगा हेलोफिल्स अत्यंत लवणीय परिस्थिति में पाए जाने वाला जीवाणु है। और उदाहरण के लिए समझ लीजिए हेलोकोकस, क्या समझना है? हेलोकोकस और NaCl। लवणीय का मतलब क्या हो गया? NaCl मतलब जहां पे नमक जैसा पानी रहेगा, नमक जैसा वातावरण रहेगा, नमकीन, सीधी बात समझ में आया। अब देखो thermo acidophiles, thermo acidophiles high temperature में पाए जाने वाले बीजाणु क्या है? हाई टेम्परेचर, जहां पे अधिक गर्मी है, जहां पे भैया हम दो मिनट नहीं खड़ा रह पाएंगे, वहां पे जो है थर्मो एसिडोफिल्स जो है नामक जीवाणु जो है पाया जाता है। उदाहरण के लिए थर्मोकोकस। देखो नाम याद रखना एकदम आसान है। इसमें पढ़ाए थे आप लोग को मेथेनोजेन, ठीक, क्या पढ़ाए थे? मेथेनो, मेथेनोजेन, इसका क्या हो गया? मेथेनो, मेथेनोकोकस, ठीक है, रूमिकोकस। इसमें उदाहरण ये हो गया नाम के आधार पे हेलोफिल्स, हेलोकोकस, थर्मोएसिडोफिल्स, तो इसमें क्या आ गया? थर्मोकोकस, ठीक है। उदाहरण के लिए इतना याद रखिएगा। और थर्मोकोकस जो है कहां पाया जाता है? हाई टेम्परेचर में, ठीक है, हाई टेम्परेचर मतलब अधिक गर्मीला जगह पे। ओके, आ जाओ भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखो जगत मोनेरा, जगत मोनेरा में हमने अभी क्या देखा? आग बैक्टीरिया देखा, आर्की बैक्टीरिया के बारे में हम लोग समझ लिए। अब आते हैं हम लोग यूवे बैक्टीरिया, ठीक है, यू बैक्टीरिया जिसको बोलते हैं, यू बैक्टीरिया। यू बैक्टीरिया में क्या आता है? वास्तविक जीवाणु। आइए हम लोग समझ लेते हैं यू बैक्टीरिया, क्या समझ लेते हैं? यू बैक्टीरिया वास्तविक जीवाणु यू बैक्टीरिया को ही कहा जाता है। और भैया ये ये नाम याद रखना है, क्या नाम याद रखे सर? एन एंटोनी वान ल्यूवेन, एन, एंटोनी वान ल्यूवेन हॉफ, ठीक है, हॉफ। ये जो है जितना भी जैसे ज्ञाता था और वैज्ञानिक था, ये लोग का नाम ना बड़ा बड़ा अजीब रहेगा कि याद करने से भी भैया ये सब याद नहीं रहता, इसलिए नोट करके रखिएगा कि यू बैक्टीरिया जो है, यू बैक्टीरिया वास्तविक जीवाणु को ही यू बैक्टीरिया कहा जाता है। और एंटोनी वान ल्यूवेन हॉफ ने बारिश के जल में देखा, सबसे पहले कहाँ देखा? यू बैक्टीरिया को बारिश के जल में देखा। एंटोनी वान ल्यूवेन ल्यूवेन हॉफ ने जीवित कोशिका का खोज किया। याद रखना है एंटोनी, एंटोनी वान, ठीक है, एंटोनी वान ल्यूवेन, ठीक है, ल्यूवेन हॉफ, ठीक है, हॉफ किसका? जीवित कोशिका, किसका? जीवित कोशिका, जीवित कोशिका, जीवित कोशिका का खोज किया था, का खोज किया था, किसका खोज किया था? जीवित कोशिका का खोज किया था। अब देखो एक और आ जाता है, ये जो है एहरेन, एहरेन वर्ग, ठीक है, एहरेन वर्ग, ये भी समझ लीजिए, एहरेन वर्ग, एहरेन वर्ग, नाम तो लग रहा है कि मौसी रखा था इसे, ऐसे वैज्ञानिक का नाम है। बैक्टीरिया शब्द का प्रयोग किया था, सबसे पहले बैक्टीरिया शब्द का प्रयोग किसने किया था? अहिरे, अहिरेन वर्ग, क्या बोलेंगे? अहिरेन वर्ग, ठीक है, अहिर वर्ग मत बोलिएगा नहीं तो यादव जी वाला फील आएगा। अहिरे, अहिरेन वर्ग, सॉरी अहरेन वर्ग ने बैक्टीरिया शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था। हो भैया, मृत कोशिका का खोज कौन किया था? रॉबर्ट हुक का, रॉबर्ट हुक। मृत कोशिका का खोज किसने किया था? रॉबर्ट हुक। कब किया था सर? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। तब आप लोग को याद हो गया होगा, वास्तविक जीवाणु को यू बैक्टीरिया कहा जाता है और यू बैक्टीरिया को कहां देखा गया? सबसे पहले बारिश के जल में देखा गया। कौन देखने वाला था? एंटोनी वान ल्यूवेन हॉप, ठीक है, इसी ने देखा था। और एंटोनी वान ल्यूवेन हॉफ ने जीवित कोशिका का खोज किया था। और भैया एहरेन वर्ग जो था, एहरेन वर्ग बैक्टीरिया शब्द का प्रयोग किया था। ये एहरेन वर्ग बैक्टीरिया शब्द का पहली बार प्रयोग किया था। मृत कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। ओके, साथ ही लगे जो प्रश्न है उसको भी हम लोग खींच लेते हैं, है कि नहीं जी? आ जाओ। हम्म, हम्म।
आ जाइए देखते हैं हम लोग आगे। देखो यहाँ पे ये जो संरचना हम आपको बता रहे हैं, कैप्सूल, ठीक है, कैप्सूल याद रखिएगा, कैप्सूल आ, कैप्सूल बहुशर्करा की बनी होती है। और इसकी संरचना की बात करें, कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति जो है, कोशिका भित्ति जो है किस चीज की बना होती है, पेप्टिडोग्लाइकेन, ठीक है, पेप्टिडोग्लाइकेन, ठीक है, पेप्टिडोग्लाइकेन केन से बनी होती है। और कोशिका झिल्ली, जो कोशिका झिल्ली होता है ना, वो जो है लिपिड, मैंने आप लोग को बताया कोशिका झिल्ली जो है किस चीज की बना होता है, याद रखिएगा, कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली <clears throat> कोशिका झिल्ली जो है लिपिड, जिसको बोलते हैं लिपिड, तो याद हो गया ना। लिपिड में क्या क्या रहता है सर, लिपिड में जो रहता है, लिपिड में प्रोटीन होता है, प्रोटीन क्या रहता है, प्रोटीन, और क्या रहता है, वसा का बना रहता है, किस चीज का, वसा का बना रहता है, ठीक है। तो इसी तरह के संरचना हम आपको बताएंगे। ये हो गया कैप्सूल, बहुशर्करा का बना होता है। उसके बाद कोशिका भित्ति हो गया, ये क्या हो गया, कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली। इनको आगे हम चित्र के माध्यम से समझते हैं, टेंशन मत लीजिए। आ गया ना। विषाणु सॉरी जीवाणु की सूक्ष्म संरचना, ये समझते हैं। अब देखो इस चित्र को समझना। देखो भैया ये जो है कोशिका भित्ति है, ये वाला जो पार्ट मैंने आप लोग को बताया ये क्या है, कोशिका भित्ति है। और देखो राइबोसोम, राइबोसोम इसमें जो डॉट डॉट करके है ना, काला वाला राइबोसोम है, और छोटा छोटा जो बिंदा बिंदा टाइप का होता है वो कोशिका द्रव होता है। उसके बाद ये वाला जो तीस तीन लेयर होता है, तीन लेयर में अगर आप लोग को सीधी बात अगर आप लोग को समझना है तो एक होता है कोशिका झिल्ली जिसके बारे में चर्चा किए, दूसरा लाइन कोशिका भित्ति, और तीसरे लाइन की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो क्या है, कैप्सूल और स्लिम लेयर, ठीक है, कैप्सूल और स्लिम लेयर, दूसरा कोशिका भित्ति और तीसरा जो है कोशिका झिल्ली है। क्या है, कोशिका झिल्ली है। अगर संरचना यहाँ पे देखा जाए तो ये देखो, समझो मेरे भाई, समझो यहाँ पे, चलो ये देखो इसमें जो है, इसमें अगर हम लोग बात करें तो ये देखो यहाँ पे मैंने आप लोग को बताया जो ऊपर वाली लेयर होती है, जो ऊपर वाली लेयर होती है, ये जो लेयर है ये क्या है, कैप्सूल है। क्या है, कैप्सूल है, कैप्सूल है। दूसरी वाली लेयर कोशिका भित्ति है। क्या है, दूसरी वाली लेयर, देखो दूसरी वाली लेयर कोशिका भित्ति है। क्या है ये, कोशिका भित्ति है। क्या है, कोशिका भित्ति है सर। क्या है, कोशिका भित्ति है। ओके, ये पिक्चर अलग आप लोग जरूर बना लीजिएगा। अब देखो लास्ट जो बच गया, ये जो लास्ट आप लोग का बच गया अंदर वाला, ये क्या है, कोशिका झिल्ली है। क्या है, कोशिका झिल्ली है।
अब कहेंगे सर इतने उसे काम चलेगा, जी नहीं, सबके बारे में हम लोग डिटेल से समझेंगे। पोलीसोम के बारे में समझेंगे, पोलीसोम क्या होता है, प्लाज्मिड क्या होता है, ठीक है, केंद्रकाभ क्या होता है, ठीक है, <clears throat> फ्लैजिला क्या होता है, इन सभी के बारे में हम लोग समझेंगे। फिमरी, ये जो है इसमें जो है फिमरी होता है निकला हुआ है, ये क्या है सर? ये जो आप लोग को पिक्चर दिखा रहे हैं जीवाणु की सूक्ष्म संरचना है, ठीक है, जीवाणु की सूक्ष्म संरचना है। इसलिए देखो हम पीडीएफ जो बनाए ना पूरा का पूरा डिटेल से लिख के बनाए, ताकि भैया हमारा one shot खींचना है, लिखते लिखते टाइम जाएगा, इसलिए जो है ऐसा किए हैं, समझे। आइए सबके बारे में समझते हैं। सबसे पहले देखो आ, किसके बारे में समझ लेते हैं हम लोग, प्लाज्मिड के बारे में। सबसे पहले इसके बारे में समझ लो, ठीक है, आ जाओ। प्लाज्मिड जीवाणु कोशिका में पाए जाने वाला अतिरिक्त वृत्ताकार डीएनए प्लाज्मिड कहलाता है। यहां पे अगर देखिएगा, यहां पर अगर देखिएगा, ये क्या है, ये क्या है, प्लाज्मिड है। ये क्या है, प्लाज्मिड है। और ये जो है ऊपरी सतह को क्या बोलते हैं, कैप्सूल बोलते हैं। दूसरा सतह जो है कोशिका भित्ति हो गया। दूसरा सतह देखो जी, कोशिका भित्ति हो गया। दूसरा सतह देख रहे हैं ना, पिक्चर पे भरोसा है ना जी, आ जाओ, कोशिका भित्ति। और तीसरा जो सतह है कोशिका झिल्ली है। ये क्या है, कैप्सूल है। क्या है, कैप्सूल है। दूसरा सतह जो है कोशिका झिल्ली है। क्या है, कोशिका, सॉरी कोशिका भित्ति ना, हाँ कोशिका भित्ति है। क्या है सर, कोशिका भित्ति है, भित्ति है। और ये क्या है सर, कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली है सर। क्या है, कोशिका, कोशिका झिल्ली है, झिल्ली है, ओके। और यही में जो पाया जाता है, यहाँ पे क्या पाया जाता है, इसी को बोला जाता है क्या, इसी को बोला जाता है प्लाज्मिड। क्या बोला जाता है, P L A S M I D, plasmid. क्या बोला जाता है इसी को, प्लाज्मिड। अब बबुआ समझिएगा, जीवाणु कोशिका में पाए जाने वाला अतिरिक्त वृत्ताकार जो होता है ये क्या होता है, डीएनए। अब हम यहाँ पे कुछ नहीं बोलेंगे। डीएनए का फुल फॉर्म जल्दी से कमेंट कीजिए तो देखते हैं कितने बच्चे कमेंट करते हैं सही सही, जल्दी से एक बार कमेंट हो जाना चाहिए, ठीक है। अच्छा है, क्या यहाँ पे देखो देख लिया होगा, समझ गए। चलो भाई, डीएनए को क्या बोला जाता है, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। एसिड के जगह पर आप लोग अम्ल बोल सकते हैं, और यही हम हिंदी में लिखे हैं ताकि आप लोग को पढ़ने में आसान हो। डीएनए डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड या अम्ल, ओके। तो आप लोग समझ गए प्लाज्मिड, ये क्या हो गया, कैप्सूल हो गया, ये कोशिका भित्ति हो गया सेकेंड वाला लेयर, और कोशिका झिल्ली मतलब थर्ड वाला लेयर, अंदर जा रहे हैं, ठीक है। आ जाओ आगे हम लोग देखते हैं। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, न्यूक्लियो, न्यूक्लियोइड, ठीक है, न्यू <clears throat> न्यूक्लियोइड, ठीक है, न्यूक्लियोइड बोला जाता है, ठीक है, न्यूक्लियो न्यूक्लियोइड न्यूक्लियोइड केंद्रकाभ, जिसको प्रोकैरियोटिक कोशिका में केंद्रक झिल्ली विहीन होता है, अतः इसे केंद्रकाभ या न्यूक्लियोइड कहते हैं। क्या बोला जाता है? न्यूक्लियोइड कहते हैं। केंद्रकाभ को ही क्या बोला जाता है? केंद्रकाभ को ही क्या बोला जाता है? न्यूक्लियोइड बोला जाता है। ये जो आप लोग देख रहे हैं, ये जो देख रहे हैं क्या है? केंद्रकाभ है। ये क्या है? केंद्रकाभ है। हर जगह पिक्चर बना दूं, देखो ये क्या हो गया? कैप्सूल। ये क्या हो गया? कोशिका भित्ति। ये क्या हो गया? कोशिका झिल्ली। और यहाँ जो ऐसे ऐसे रहता है उसी को बोला जाता है केंद्र, क्या बोला जाता है? केंद्र काब बोला जाता है, केंद्र काब। याद हो जाएगा, इस तरह बता देंगे। ये क्या हो गया? कैप्सूल, कैप्सूल। ये क्या हो गया? कोशिका भित्ति सर। दूसरा वाला लाइन कोशिका भित्ति, क्या हो जाएगा? कोशिका भित्ति। तीसरा वाला सर कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली, ठीक है, पिक्चर याद हो जाएगा, कोशिका झिल्ली। और यहाँ पर जो ऐसे ऐसे रहता है गोल का, उसको बोला जाता है प्लास्मिड। क्या बोला जाता है? प्लास्मिड, ठीक है। आई होप ये चीज समझ में आ गया आप लोग को, समझे जी। तो यहाँ पे आप लोग ने इस डायग्राम को एक बार देखा, बार बार हम बना रहे हैं ताकि आप लोग को समझ में आएगा। इसमें प्रोकैरियोटिक जो होता है, प्रोकैरियोटिक कोशिका के कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, कोशिका द्रव्य में बिखरा रहता है और यह गुणसूत्र पदार्थ होते हैं या अनुवांशिक पदार्थ होते हैं। गुणसूत्र मतलब अगर मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या पूछे, अगर मनुष्य में, मनुष्य में पूछे, मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या, गुणसूत्रों की संख्या कितना है? कितना है? तेईस दूना छियालीस। कितना है? तेईस दूना छियालीस। मतलब मेल में तेईस गो, तेईस जोड़ा और फीमेल में तेईस जोड़ा, फीमेल में तेईस जोड़ा। मतलब मेल जो होगा उसमें एक्स वाई क्रोमोजोम होगा और फीमेल में एक्स एक्स क्रोमोजोम होगा, ठीक है। तो ये जो होता है अनुवांशिक पदार्थ होता है, गुणसूत्र जो होता है अनुवांशिक पदार्थ होता है। आगे हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए फ्लैजिलम, ठीक है, फ्लैजिला भी कहीं कहीं लिखा रहता है, याद रखिएगा, कहीं कहीं फ्लैजिला भी लिखा रहेगा, ठीक है। तो गड़बड़ाना नहीं है आप लोग को। यह एक गमन अंगक है। गमन मतलब क्या हो गया? गति करने वाला। क्या? गति करने वाला, जो गतिशील जीवाणु में पाया जाता है, जो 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 है गतिशील जीवाणु में पाया जाता है। फ्लैजिला है ना जी, यहाँ आप देखो ये क्या है, फ्लैजिला ही पूंछ टाइप का जो रहता है। ओके, समझ में आ गया आप लोग को। आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे देखते हैं मीजोसोम। मीजोसोम कहाँ पाया जाता है सर? यहाँ पे पाया जाता है ना, अरे तेरी कहाँ, यहाँ पे। यही हो गया, केंद्र काब के अंदर ही मीजोसोम पाया जाता है। ऊपर वाला केंद्र काब हो गया और उसके बाद वाला जो है मीजोसोम हो गया। आइए एक बार और हम पिक्चर को ड्रॉ करते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं। ये क्या हो गया सर? ये कैप्सूल, दूसरा सर कोशिका भित्ति, तीसरा कोशिका झिल्ली सर, और यहीं पे रहता है ना सर ऐसे करके, ये तो हो गया आपका अभी वाला ही मीजोसोम, और ये क्या हो गया? केंद्र काब हो गया, और ये क्या हो गया? प्लाज्मिड हो गया। ये क्या हो गया? प्लाज्मिड हो गया। याद हुआ? इसको क्या बोलेंगे? कैप्सूल। याद रखने के लिए कैप्सूल, कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति क्या बोलेंगे? कोशिका भित्ति, ठीक है, भित्ति। और ये क्या बोलेंगे? कोशिका झिल्ली। क्या बोलेंगे सर? कोशिका झिल्ली। क्या बोलेंगे? कोशिका, अरे यार क्या बोलेंगे सर? कोशिका झिल्ली बोलेंगे। क्या बोलेंगे? कोशिका झिल्ली बोलेंगे। ओके, और सर इसको क्या बोलेंगे? इसको क्या बोलेंगे? प्लाज्मिड बोलेंगे, प्लाज्मिड बोलेंगे, ठीक है। आगे देखो सर, इसको क्या बोलेंगे सर? उसको बोलेंगे केंद्रकाभ। क्या बोलेंगे? केंद्रकाभ। और इसको क्या बोलेंगे सर? इसको बोलेंगे मीजोसोम। इसको क्या बोलेंगे? मीजोसोम, ठीक है। और मीजोसोम में जो है, मीजोसोम जो होता है यह जीवाणु के कोशिका में, कोशिका झिल्ली में पाया जाता है। यह जीवाणु के कोशिका की कोशिका झिल्ली में पाया जाता है। और इसके कार्य के बारे में समझ लो, ये जो होता है डीएनए, अर्थात डीएनए को द्विगुणित सही का सहायक करता है। डीएनए का द्विगुणित अगर हम लोग बात करें डीएनए का, देखो ऐसे, अरे भैया चित्र बन रहा है, द्विगुणित संरचना की अगर हम लोग बात करते हैं तो द्विगुणित संरचना की अगर हम लोग बात करते हैं, नहीं हो रहा है, आठ के तरह न बनता है जी, ठीक है। और इसको एक पेड़ और बना दो, ये क्या हो गया? डीएनए द्विगुणित, द्विगुणित संरचना, संरचना, ठीक है। और ये जो है संततियों में गुणसूत्रों का सही वितरण क्या करता है? क्या करता है? संततियों में गुणसूत्रों का सही वितरण करता है। I hope ये चीज समझ में आ गया आप लोग को। जगत मोनेरा में जो है थोड़ा आप लोग को लगेगा कठिन है, लेकिन उतना भी कठिन नहीं माना, उसके बाद तो एकदम गर्दा। हम्म आ जाओ भाई, <clears throat> आ जाओ, आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं जीवाणु के प्रकार। जीवाणु के प्रकार, टाइप ऑफ बैक्टीरिया। आकार के आधार पर जीवाणु चार प्रकार के होता है भैया हो। आकार मतलब आकृति, आकृति के आकार पे क्या होता है, जीवाणु चार प्रकार के होता है। गोलाकार जीवाणु, छड़ाकार जीवाणु, कोमकार जीवाणु और सर्पिकार जीवाणु। अब गोलाकार जो होगा, गोलाकार को जैसे कि कोकस का उदाहरण ले लीजिए, इसमें छड़ाकार जीवाणु में वेसिलस ले लीजिए उदाहरण के लिए, कोमकार जीवाणु में वेम्बिरिया ले लीजिए, सॉरी बिम्बिरियो, ठीक है, बी बिरियो, और सर्पिकार जो होता है जीवाणु स्पाइरिलियम ले लीजिए। क्या ले लीजिए, स्पाइरिलियम ले लीजिए। सर जी इतना उसे काम नहीं चलेगा, डिटेल से बढ़ाइए। जी हम बोले थे ना डिटेल से पढ़ाएंगे, बस आप लोग मेरे साथ रहो और कोनो बात नहीं है। ओके आ जाओ, आगे हम लोग देखते हैं कोकस जीवाणु। बोले ना सबके बारे में डिटेल समझेंगे। सबसे छोटे जीवाणु गोलाकार होते हैं, इसकी जो संरचना होती है क्या होती है, गोलाकार होती है, इसलिए इन्हें गोलाकार जीवाणु कहते हैं। उदाहरण के लिए आप लोग इसमें ले सकते हैं डिप्लोकोकस, <clears throat> स्ट्रेप्टो, स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु और न्यूमोनिया, ठीक है, निमोनिया रोग का जनक भी होता है, सॉरी निमोनिया रोग के जनक होता है यही। ये जो है डिप्लोकोकस या सेप्ट्रोकोकस जो होता है इसी को बोला जाता है निमोनिया रोग का जनक। ओके, आप देखो निमोनिया की अगर हम लोग बात करते हैं, निमोनिया होता है ज्यादातर बच्चे में। किसमें होता है, बच्चे में। अब देखो होता क्या है, वो में सांस जो है नहीं ले पाता है। काहे नहीं ले पाता है, ये जो है, ये जो झिल्ली झिल्ली टाइप का देख रहे हैं ना, झिल्ली झिल्ली टाइप का जो देख रहे हैं फेफड़ा में, ये क्या है, ये क्या है सर, ये क्या है, <clears throat> ये क्या है, वायु कोष्टक है। ये क्या है, वायु कोष्टक है। ये क्या है, वायु कोष्टक है। कोष्टिक, कोष्टक बोला जाता है, कोष्टिक यहां पर लिखा है। यह एक प्रकार का रोग स्ट्रेप्टो, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया के द्वारा उत्पन्न होता है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया के द्वारा उत्पन्न होता है। यह न्यूमोनिया में क्या होता है, सांस के माध्यम से फेफड़ा में निमोनी के द्वारा, निमोनी के द्वारा सांस के जो है, सांस के द्वारा जो है फेफड़ा में पहुंचकर वायु कोष्टक को क्या कर देता है, ये वाला को जाम कर देता है, बंद कर देता है, हो गया निमोनिया। और ये रोग जो है बच्चे में होता है। अब एक और रोग होता है, उनके बारे में समझ लो, एनीमी, एनीमिया रोग, एनीमिया जो होता है, एनीमिया रोग किससे संबंधित होता है? एनीमिया रोग का संबंध जो है रक्त से है। इसमें रक्त की क्या होती है? कमी होती है, ब्लड की कमी होता है, तो कहता है डॉक्टर एनीमिया हो गया है। अब समझ में आया? निमोनिया बच्चा में होता है, क्या होता है? उनका सांस में जो है वायु कोष्टक को क्या कर देता है? जाम कर देता है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे वेसिलिस, वेसिलस, सॉरी वेसिलस जीवाणु, छड़ाकार जीवाणु, देख रहे हैं ना, पिक्चर दिखा रहे हैं। ये जो है छड़ाकार जीवाणु है, ये क्या है? छड़ाकार, छड़ाकार जीवाणु है, ठीक है, जीवाणु। गोलाकार जीवाणु आप लोग को समझा दिए, ठीक है, गोलाकार जीवाणु समझा दिए। इसका आकार छड़ की तरह होती है और सर्वाधिक मात्रा में, अधिक मात्रा में पाया जाता है। लेकिन सर कहाँ पाया जाता है? तो समझिएगा, लैक्टोबैसिलस आप लोग पढ़े होंगे ना, लैक्टोबैसिलस जो दूध में पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? ये अधिक मात्रा में पाया जाता है। ये जीवाणु देखो, जीवाणु कुछ जो हमारे लिए महत्वपूर्ण भी है, हमारे शरीर के लिए हानिकारक भी है। तो लैक्टोबैसिलस जो होता है, लैक्टोबैसिलस दूध में पाया जाता है। और ई कोलाई, ई कोलाई जो है दूध से दही बनने में सहायक होता है, दूध से दही बनने में सहायक होता है। एक और इंपॉर्टेंट बात बताएं, कहेंगे जी सर बताइए। हम लोग जो दूध खाते हैं ना, और जब हमारे पेट में जाता है वो पहले क्या करता है, वहां पे दही बनाता है, ठीक है, दही बना के तब पाचन होगा। दूध का जो है डायरेक्ट पाचन नहीं होता है। आइए आगे वाला हम जीवाणु देख लेते हैं, वी विरियो, ठीक है, वी विरियो, वी विरियो जीवाणु देख लेते हैं। आकार जो होता है इसका कोमाकार होता है। वी विरियो जीवाणु जो होता है, आकार जो है इसका कोमाकार होता है। वी विरियो जो है जीवाणु होता है वो कोमाकार होता है। देख रहे हैं कदुआ जैसन है, ये जो है कदुआ जैसन अलग अलग शेप है। ये देख लो आपका वेसिलस जो आप लोग को मैंने पहले बताया कोक्ची, और ये, ये जो अभी इसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं किसके, वी विरियो, वी विरियो, अरे भैया मिस्टेक हो गया, वी विरियो, ठीक है, वी विरियो। ये जो है जीवाणु ये गोलाकार होता है, मतलब कोमाकार, इस तरह से फुक्का बैलून फुलाए थे ना उतना वाला, जो मुंह पे आके इतना छोर निकल जाता है, उसी तरह होता है। ये जो है क्या करता है, वी विरियो कोलोरी, ये जो उदाहरण के लिए समझ लीजिए, वी विरियो क्लोरी, क्लोरी मनुष्य में हैजा रोग उत्पन्न करता है। मनुष्य में जो हैजा रोग होता है इसी के वजह से होता है, यही जीवाणु के वजह से होता है। हैजा रोग का संबंध पाचन से है, पचबे नहीं करेगा। जेकरा जहाँ पे हैजा हो जाता है ना, हैजा लोग संक्रमित रोग है, हालांकि धीरे धीरे करके सभी लोग में फैल जाता है। जब हैजा हो जाता है तो पूरे एगो गांव मोहल्ला को छान लेता है, है कि नहीं जी। इसलिए हैजा रोग जो हैजा रोग किससे फैलता है, वी विरियो जीवाणु से फैलता है। वी विरियो जीवाणु का आकार कैसा है? तो कोमाकार आकार है, ठीक है, कोमाकार आकार है। विब्रियो कोलेरी नामक जीवाणु से जो है मनुष्य में हैजा रोग फैलता है और हैजा रोग का संबंध किससे है? पाचन से। कुछ खाइएगा पचबे नहीं करेगा, बार बार बाथरूम जाइएगा। आइए आगे हम लोग देख लेते हैं आगे हैजा रोग के बारे में। यह रोग विब्रियो क्लोरी, ठीक है, कोलोरी के द्वारा उत्पन्न होता है। यह जीवाणु दूषित भोजन, कहिएगा सर कैसे होता है? जाते हैं बाजार पे, चाउमीन, बर्गर, ईजा पिज्जा दीजा खा लेते हैं, ठीक है, पेय पदार्थ या अन्य पदार्थ खाद्य पदार्थ के माध्यम से ये कहाँ पहुंच जाते हैं? सीधे हमारे आहार नाल में प्रवेश करके क्या करेगा? आहार नाल को ही पहले प्रभावित करेगा, पहले कहेगा एक डैमेज करो, ठीक है, खाना पीना इसका बंद करो, बाहर ये बाहर वाला चीज खाता है, इनका आहारे नाल डैमेज कर दो। ये जो होता है विब्रियो कोलेरी जो होता है, ये की करता है, जैसे आप गए बाजार में चाउमीन बर्गर मर्गर फर्गर जो खा लिए खाए, हालांकि सब खाते हैं, हम भी खाते हैं, ठीक है, लेकिन किताबी चीज़ें समझना चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। जहाँ पे मक्खी उक्खी लगा रहे, जहाँ देखिए सेफ्टी से एकदम शीशा उसा लगा हुआ है, साफ सुथरा, दुकानदारों की शक्ल देख लीजिए साफ सुथरा है कि नहीं, नहीं तो ऐसे ऐसे करेगा, वही से छोला भटूरा सब दे देगा। इसलिए इस चीज़ पे ध्यान देना है। भैया हम खुद एक बार टाइफाइड से ग्रसित हैं, दो बार दो साल हो चुका है हमको टाइफाइड, तो यही वजह से हम, मेरा भी खुद का एक्सपीरियंस देखा जाए तो हम भी बाहर जाते हैं, भूख लग जाता है तो खाना पड़ता है, क्या करें, है कि नहीं, वही चीज़ें हो जाती है। चलो कोई नहीं, देख लो ये दूषित भोजन से, पेय पदार्थ से, खाद्य पदार्थ के माध्यम से कहाँ जाता है? आहार नाल। आहार नाल में जाके ही जो है विब्रियो कोलेरी कहता है आओ अब हम तुमको खाने नहीं देंगे, कहेगा ये आओ हम तुमको अब खाने दे नहीं देंगे। इसमें क्या होगा? मरोड़ के साथ में पेट में दर्द होगा, इसमें लगातार दस्त होगा, दस्त होगा मतलब बाथरूम होगा, पैखाना जाना पड़ेगा। इसमें निर्जलीकरण, निर्जलीकरण का मतलब क्या होता है? उल्टी, वोमिटिंग होगा, क्या होगा? वोमिटिंग होगा। तो भैया बाहर वाला सामान खाइएगा तो हई सब होगा। अगर हैजा फैल गया तो लगभग लोगों को संक्रमित कर देता है हैजा, हैजा फैल जाता, नहीं सुने हैं आप लोग। आइए आप लोग अब हम लोग समझते हैं स्पाइरिलम। स्पाइरिलम देखो एक तरफ से हम लोग पढ़ रहे हैं, किसी को लगा होगा ना सर जी ऐसे छोड़ देंगे, ना हो पूरा खींचेंगे, टेंशन मत लीजिए। स्पाइ <clears throat> स्पाइ स्पाइरिलम जो होता है सर्पिलाकार, ठीक है, सर्पिलाकार जीवाणु भी कहा जाता है इसको। और आकार की बात करें तो सर्पिकार हिता ही होता है, सर्पिकार हित में ही होता है, मतलब सांप की तरह होता है। सर्पी स्पाइरिलम, ये देखो स्पाइरिलम जो है, स्पाइरिलम ये हो गया आपका, स्पायरी सॉरी स्पाइरिलम यहाँ नहीं, अरे मिस्टेक हो गया भैया, मिस्टेक हो गया, स्पाइरिलम यहाँ है, ये है स्पाइरिलम, ठीक है, स्पाइरिलम, स्पाइरिलम चलो ये जो है उदाहरण के लिए समझ लीजिए, ट्रिपेनिमा पोलिडियम, ठीक है, ट्रिप, ट्रिपेनिमा और पोलिडियम उदाहरण के लिए, सिफिलिस सुजाक रोग, सिफिलिस से क्या होता है? सुजाक रोग। यह लैंगिक जनन संचरित रोग है। इससे क्या होता है? लैंगिक जनन संचित रोग होता है। तो लैंगिक जनन संचित रोग कौन कौन से हैं ये हम लोग अंत में पढ़ेंगे, तो यहाँ पे ज्यादा डिस्कस करना जरूरी है जी। तो आप लोग इतना समझ लिए, स्पाइरिलम जो होता है सर्पी लकार जीवाणु भी कहा जाता है, जिसकी आकार सर्पिकार होता है, मतलब कि सांप की तरह होता है। उदाहरण के लिए ट्री ट्रिपेनिमा, पोलिडियम और सिफिलिस जो सुजाक रोग जनक कहा, कहा जाता है। सिफिलिस से जो है क्या होता है? सिफिलिस यह लैंगिक जनन रोग को संचित करता है। ओके, आइए आगे आगे हम लोग समझते हैं थोड़ा लैंगिक जनन योग संचित रोग। ऐसे रोग जो अनैतिक यौन संबंध के कारण उत्पन्न होता है यौन जनन संचित रोग कहलाता है। जैसे हो गया सिफिलिस, ठीक है, सिफिलिस, गनेरिया, एड्स, लैंगिक मस्सा। अब ये चीज समझ में आया? अरे भैया होता का है, देखो भाई हम थोड़ा सा बायोलॉजी का मास्टर थोड़ा अलग लाइफ लेवल के हैं। अब कहेगा सर मास्टर को शर्म नहीं लगता तो आई एक्सेप्टेड, मैं एक्सेप्ट करूंगा। अगर हमको शर्म लगने लगा तो फिर बताएगा कौन, माए बाप नहीं ना, हम ही बताएंगे। देखो भैया अभी आपकी उम्र जो भी रहे, ठीक है, लड़की देख रही कोई दिक्कत नहीं, आप आराम से सुनो। देखो जब शादी उदी होता है तो क्या होता है, एक दूसरे के बीच रिलेशन होता है। मान लिया जाए गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, हाँ है कि नहीं? नहीं है जी, बहुत मार मारेंगे। चलो तो ये क्या होता है, दोनों में क्या होता है, आपसी संबंध होता है, एक रिलेशन होता है, एक प्यार होता है, ठीक है। उसमें यौन संचित जो रोग होता है, यौन संबंध बनाते दोनों, मेल और फीमेल जो है संबंध बनाते। अगर लड़का में कहीं ना कुछ कोई दिक्कत होता है तो वो धीरे धीरे यौन संचित रोग में उपलब्ध मतलब हो जाता है, ठीक है। ऐसे रोग जो अनैतिक यौन संबंधों के कारण उत्पन्न हो जाता है, ठीक है, उसे ही यौन जनन संचित रोग कहते हैं। सिफिली सिफिलिस, गनेरिया, एड्स, ये सब जो है यौन संचित रोग है। अगर पूछे तो आप लोग बता दीजिएगा। आइए आगे हम लोग देखते हैं जगत मोनेरा में। जगत मोनेरा में बेटा हमने क्या पढ़ा, आग बीजाणु, आर के बैक्टीरिया, यू यू बैक्टीरिया, ठीक है, यू बैक्टीरिया, वास्तविक वास्तविक जीवाणु, ये पढ़ लिए। अब हम लोग पढ़ेंगे साइनोबैक्टीरिया, उसके बाद माइक्रोप्लाज्मा, माइक्रोप्लाज्मा पढ़ेंगे तो जगत मोनेरा समाप्त होगा। जगत मोनेरा समाप्त होगा तो उसके बाद हम लोग को क्या पढ़ना होगा तो बाद में बताएंगे। चलो अब हम लोग साइनोबैक्टीरिया के बारे में समझ लेते हैं। आइए साइनोबैक्टीरिया की अगर बात हम लोग करें, बीजीए मतलब ब्लू ग्रीन एलर्जी।
नील हरित शैवाल, इसी को बोला जाता है साइनोबैक्टीरिया को नील हरित शैवाल बोला जाता है। और ये एक कोशिकीय और प्रोक्रियोटिक भी होता है। ये एक कोशिकीय होता है जिसमें एक कोशिकीय मतलब एक कोशिका होता है। इसमें क्या होता है? एक कोशिका, एक कोशिका होता है और प्रोक्रियोटिक भी होता है ये साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया को नील हरित शैवाल भी कहा जाता है। साइनोबैक्टीरिया का आवास स्थान क्या है सर? अलवणीय, समुद्री या स्थलीय शैवाल। इसका जो है अलवणीय स्थान की बात करें, अलवणीय, समुद्री या स्थलीय शैवाल होता है। जैसे पूर्ण हरित की बात करें, पूर्ण हरित ए, ठीक है, और क्लोरोफिल ए, क्रोटीन एवं जेंथोफिल प्रकाश संश्लेषण कवक के रूप में पाया जाता है। नोट कर लीजिए, क्लोरोफिल बी नहीं पाया जाता है, नहीं तो हरा हो जाएगा। और लवणीय या समुद्री या स्थलीय शैवाल को साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है, वहीं पे साइनोबैक्टीरिया होता है। ये पूर्ण हरित ए जिसको बोला जाता है पूर्ण हरित क्लोरोफिल ए, ठीक है, क्रोटीन एवं जेंथोफिल प्रकाश संश्लेषण का क्या होता है, वर्णक के रूप में पाया जाता है। नोट करके लिख लीजिएगा, क्लोरोफिल बी नहीं पाया जाता है इसमें। आगे हम लोग बढ़ते हैं प्रकाश संश्लेषण वर्णक, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण वर्णक वैसा वर्णक, वैसा वर्णक जो रसायन या सूर्य की प्रकाश को अवशोषित करने का कार्य करता है, प्रकाश संश्लेषण वर्णक कहलाता है। पूछ दे प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण वर्णक किसको कहा जाता है? यहाँ पे मैंने दिखाया प्रकाश संश्लेषण वर्णक के रूप में पाया जाता है। तो प्रकाश संश्लेषण वर्णक किसको कहते हैं? वैसा वर्णक जो रसायन या सूर्य के प्रकाश को क्या करता है, अवशोषित करने का कार्य करता है, मतलब अपने और अट्रैक्ट करने का कार्य करता है, प्रकाश संश्लेषण वर्णक कहलाता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं साइनोबैक्टीरिया में। साइनोबैक्टीरिया जो होता है ये क्या होता है, तंतुमय होता है। तंतुमय मतलब एक धागे के तरह होता है। तंतुमय साइनोबैक्टीरिया में एक विशेष प्रकार की कोशिका होती है, वायुमंडल स्थिरीकरण का कार्य करता है और जिसे हेरो सॉरी हेटेरोसिस्ट हेटेरोसिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? हेटेरोसिस्ट कहते हैं। उदाहरण के लिए नाइट्रोजन का स्थिरीकरण, नाइट्रोजन की अगर हम लोग बात करें तो वायुमंडल में 78% है, ऑक्सीजन की बात करें तो 21% है, है ना जी, 21% आप लोग को पता होगा। ये क्या करता है, तंतुमय होता है। जो साइनोबैक्टीरिया होता है तंतुमय, तंतुमय का मतलब हो गया, तंतुमय का मतलब हो गया धागे नुमा। क्या हो गया? धागे नुमा, मतलब धागे जैसा, धागे नुमा होता है। और ये एक विशेष प्रकार की कोशिका में होती है जो वायुमंडल को क्या करता है, स्थिरीकरण का कार्य करता है, जिससे हेटेरोसिस्ट कहते हैं। उदाहरण के लिए नाइट्रोजन स्थिरीकरण। ओके, आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या होता है। एक एक पॉइंट को हम तोड़ तोड़ के भी पढ़ाए हैं, ठीक है, एक एक पॉइंट को तोड़ेंगे। चलो, समय लग सकता है क्योंकि हम लोग भले one shot पढ़ रहे हैं, समय तो लगेगा ही भैया, ठीक है, हालांकि समय लगेगा, हम थोड़ा बकचोदी नहीं कर रहे हैं, है कि नहीं। अब ये इस शब्द का मतलब आप लोग गलत मत निकालिएगा क्योंकि ये भाषा है, कभी-कभी मुंह से निकल जाता है, मेरे मुंह से जैसे निकल गया, दोस्त वगैरह में बोलते हैं तो you are my friend not you are only student, ठीक है, टेंशन मत लो। तो वो बहुत सारे शिक्षक करते हैं ना, बकर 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 बकर, वही चीज़ है, वो ज़्यादा हम नहीं करते, एकदम कॉन्सेप्ट को लेके चल रहे हैं, ठीक है। आ जाओ, देखो वायुमंडल के मुक्त नाइट्रोजन को उनके यौगिक में परिवर्तित कर दलहीनी पौधे को गांठों में स्थित करना नाइट्रोजीकरण स्थिरीकरण कहलाता है। जैसे राइबो, राइजोबियम नामक जीवाणु, इसमें क्या उदाहरण ले लिए, राइजोबियम नामक जीवाणु जो होता है, इसमें क्या होता है, देखो नाइट्रोजनीकरण। देखो हमारे जो है वातावरण में बहुत सारे क्या है, गैस है, क्या है, गैस है। अब देखो नाइट्रोजन कितना, अठहत्तर प्रतिशत, ऑक्सीजन कितना, तो इक्कीस प्रतिशत, ये चीज तो आप लोग जानते हैं। तो ये वायुमंडल में जो दलहीनी पौधे होते हैं, जो दलहीनी पौधे होते हैं, उनकी जो गांठें होती है, उनकी जो गांठें होती है उसमें क्या करता है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। कौन कौन करता है भैया, साइनोबैक्टीरिया का काम होता है नाइट्रोजन स्थिरीकरण, <coughs> स्थिरीकरण। ओके, आ जाओ भाई, परपोषी जीवाणु, परपोषी मतलब समझते हैं, आए अब तो मजा आएगा, अब जो है क्लास में मजा आएगा। ये जीवाणु प्राकृतिक में अधिक पाए जाते हैं। परपोषी जीवाणु अधिकांशतः अपघटक के रूप में होता है। कुछ जीवाणु लाभदायक भी होता है और कुछ जीवाणु जो है नुकसानदायक भी होता है। जैसे कि राय राइजोबियम जीवाणु, लैक्टोबैसिलस, ये सब क्या होता है, ये लाभकारी होता है, लाभदायक होता है, ये सब लाभदायक जीवाणु होता है। तो परपोषी जीवाणु, ये जीवाणु प्राकृतिक में अधिक रूप से पाए जाते हैं। परपोषी जीवाणु अधिकांशतः अपघटक के रूप में होता है। कुछ जीवाणु लाभदायक होता है, जैसे राइजोबियम जीवाणु, लैक्टोबैसिलस जीवाणु। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं अनेक परपोषी जीवाणु रोगजनक होते हैं, ठीक है, रोग के जनक होते हैं। जैसे हैजा हो गया, हैजा हो गया विम्ब्रिया क्लोरी के कारण होता है, निमोनिया हो गया स्ट्रेप्टोकोकस के कारण होता है, साल्मोनेला टाइफाइ टाइ टाइफी जो टाइफाइड रोग होता है, टाइफाइड रोग होता है, साल्मोनेला टाइफी, ये टाइफाइड रोग होता है, ठीक है। इसके बारे में समझ गए। अनेक परपोषी जीवाणु का जो होता है रोग जनक भी होता है, जो आपको अधिकांशतः अच्छा, जो अधिकांश अच्छा होता है और अधिकांश खराब भी होता है। यहाँ पे मैंने बताया जिसके बारे में, राइजोबियम जीवाणु जो पेड़ पौधे में नाइट्रोजनीकरण स्थिर, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। दूसरी बात लैक्टोबैसिलस, ठीक है, लैक्टोबैसिलस दूध में पाया जाता है, किसमें? दूध में पाया जाता है, ठीक है। ई कोलाई, एक और बताए थे ई कोलाई, ई कोलाई जो है क्या करता है? दूध से दही बनाता है, दूध से दही बनाता है, ठीक है। <clears throat> आगे हम लोग बढ़े, आ जाओ भाई, आगे हम लोग बढ़ते हैं। जीवाणु में जनन, रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, जीवाणु में जनन अब हम लोग पढ़ने वाले हैं। ओके आ जाओ, जीवाणु में जनन पढ़ने वाले हैं। जनन कितने प्रकार के? दो प्रकार के। जनन कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक हो गया आपका अलैंगिक जनन, एक हो गया लैंगिक जनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दूसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जीवाणु में क्या होता है? लैंगिक और अलैंगिक जनन दोनों विधियां पाई जाती है, दोनों जनन होती है। अलैंगिक जनन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जनन की वैसी विधि जिसमें सिर्फ एक विष्ट नई संतति को जन्म देता है उसे अलैंगिक क्या कहते हैं? अलैंगिक जनन कहते हैं, जेकरा में एक के वो आदमी रहता है। मतलब जैसे लैंगिक की बात करें नर और मादा होना चाहिए, लेकिन पेड़ पौधा में नर मादा कहाँ से आएगा, लेकिन कुछ कुछ है पेड़ पौधा वैसे, ठीक है। तो इसमें भी उसी प्रकार के होते हैं। जीवाणु में जो है जनन जो है लैंगिक और अलैंगिक दोनों तरह से होता है। अगर लैंगिक की बात करें जिसमें और जनन की वैसी विधि जिसमें सिर्फ एक विशिष्ट नई संतति को जन्म देता है उसे अलैंगिक जनन कहते हैं। अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न संतति अपने जनक के क्या होते हैं? समान होते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब देखो अलैंगिक जनन के प्रकार विखंडन, मुकुलन, अपखंडन, बीजाणु जनन। लेकिन बीजाणु जीवाणु जनन की क्रिया विखंडन और बीजाणु जनन के द्वारा ही कर पाते हैं। अगर मैं बात करूं अलैंगिक जनन के जो प्रकार हैं कौन कौन से, विखंडन, मुकुलन, अपखंडन और बीजाणु जनन। लेकिन बीजाणु की जनन की बात करें मतलब रिप्रोडक्शन, ठीक है, रिप्रोडक्शन जो है, रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, ठीक है, bacteria, okay, reproduction in bacteria की जो क्रिया होती है विखंडन और बीजाणु जनन के द्वारा ही होती है, ठीक है, विखंडन और बीजाणु जनन के द्वारा ही होती है। आगे हम आपको यहाँ पे बता देंगे, टेंशन मत लीजिए। अगर यहाँ आप देखो अलैंगिक जनन का प्रकार बताया आप लोग को, चार प्रकार का होता है, विखंडन, मुकुलन, अपखंडन, बीजाणु जनन। लेकिन इसमें से दो ही, इसमें से दो ही जो होता है जो जीवाणु जीवाणु जनन करता है, जीवाणु जनन करता है। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे हम लोग बढ़ते हैं। लैंगिक सेक्सुअल मतलब लैंगिक जनन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जनन की वैसी विधि जिसमें दो विपरीत लिंग होना चाहिए, एक मेल एक फीमेल, जैसे कि मैंने आप लोग को पहले बताया, वाले जीव भाग ले लेकर एक नई संतति का जन्म देता है, लैंगिक जनन कहलाता है। अगर बात करें यहाँ पे, अगर आप लोग समझेंगे, मान लिया जाए ये क्या है भैया, मेल, ये क्या है मेल, और ये क्या है फीमेल, ये क्या है फीमेल। मेल का क्या आएगा, अंडाणु, ठीक है, स्पर्म, ठीक है, क्या स्पर्म मतलब शुक्राणु, शुक्राणु आएगा। इसका जो है क्या आएगा, अंडाणु आएगा, अंडाणु आएगा। फिर दोनों का क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, मतलब निषेचन होगा, निषेचन होता है। निषेचन होने के बाद क्या होता है, जायगोट का निर्माण होता है। किसका, जायगोट का निर्माण होता है। और जायगोट के बाद क्या हो जाता है, उसी को बोला जाता है, उसी के बाद संतति का उत्पन्न होता है, संतति, संतति। ओके, ये चीज समझ में आ गया। लैंगिक जनन द्वारा संतति अपने जनक से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, अपने जनक से अलग हो जाते हैं, ठीक है। अब जैसे नॉर्मल सी बात करें, सेम टू सेम अपने पिता की जैसा नहीं हो सकते, सेम हूबहू नहीं कॉपी हो सकता है, हो सकता है जी, थोड़ा काला हो जाएगा, थोड़ा ये आंख का कलर मिल जाता है, कभी कभी बाल का कलर, ये कुछ चीज मिल जाएगा, लेकिन पूरा नहीं होगा, भिन्न होता है, ठीक है, भिन्न होता है, कुछ ना कुछ, कुछ कुछ चीजें मिलती है। लेकिन अलैंगिक जनन में, अलैंगिक जनन में सेम टू सेम हो जाता है, टू कॉपी, क्लोन भी बोला जाता है। अलैंगिक जनन को जो है, अलैंगिक जनन को क्लोन भी बोला जाता है, क्लोन, क्लोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, क्लोन भी कहा जाता है। आगे हम लोग बढ़े, चलो भैया एक बार हम बैटरी चेक कर लेते हैं, क्या होगा, बीच में अगर डिस्टर्बिंग मारा तो पूरा चौपट हो जाएगा, है कि नहीं जी। हाँ अभी तो है एगो, लेकिन भरोसा नहीं, दस मिनट बाद हम बैटरी मंगवा लेते हैं। ओके <coughs> चलो भैया आगे हम लोग बढ़े, आ जाओ। लैंगिक जनन हम लोग पढ़ रहे थे, अलैंगिक जनन, ठीक है। अलैंगिक जनन में जीवों में जनन की सामान्य विधि अनुकूल परिस्थितियों में होता है, कोशिका विभाजन विखंडन विधि द्वारा होता है। और विखंडन दो प्रकार का होता है, एक होता है द्विविखंडन और बहुविखंडन। द्विविखंडन मतलब दो, दो भाग में विभाजित, विभाजित। बहुविखंडन में बहुत विभाजन, बहुत विभाजन, ठीक है, अब देखो अनुकूल परिस्थितियों जो किसको कहते हैं और प्रतिकूल परिस्थितियों किसको कहते हैं। यहाँ अनुकूल परिस्थिति आया, जीवों में जनन की सामान्य विधि अनुकूल परिस्थिति। अनुकूल परिस्थिति मतलब जहां पे हम लोग रहने योग्य होगा, जहां पे हर चीज उपलब्ध होगा। प्रतिकूल परिस्थिति जो होता है जहां रहने के योग्य नहीं होगा, टेम्परेचर हाई होगा, बर्दाश्त से बाहर हो जाएगा, वैसे जगह को हम लोग क्या बोलेंगे, प्रतिकूल परिस्थिति बोलेंगे। तो अब देखो विपरीत या प्रतिकूल परिस्थितियों में जीवाणु बीजाणु जनन द्वारा जनन करता है। मतलब प्रतिकूल विपरीत मतलब प्रतिकूल जो होता है, प्रतिकूल परिस्थिति में क्या करता है, जीवाणु जो है बीजाणु जनन द्वारा जनन करता है। लेकिन जो अनुकूल परिस्थिति है उसमें जो है विखंडन के द्वारा जनन करता है। लिख दें क्या, हाँ कहिएगा तो लिख देंगे। अनुकूल, यहां पर साफ सुथरा लिख दिए, अनुकूल, अनुकूल में विखंडन द्वारा, विखंडन द्वारा पॉइंट लिख रहे हैं, ठीक है, ज्यादा नहीं लिखेंगे। अब प्रतिकूल, प्रतिकूल, प्रतिकूल परिस्थिति में किसके द्वारा, बीजाणु जनन के द्वारा, किसके द्वारा, बीजाणु जनन के द्वारा, ओके, जनन के द्वारा। ओके, ये चीज समझ में आ गया सबको, कोई दिक्कत नहीं। अब कहेंगे सर द्विखंडन बहुखंडन नहीं समझाए, आइए ना समझाएंगे, टेंशन मत लीजिए, आप लोग को, आप लोग को टेंशन नहीं लेना, आगे हम आपको समझा देंगे। यहाँ पे समझा ही देना इसे आप लोग को, एक सेकेंड रुक जाओ। दो भाग में विभाजित हो जाता है, इसमें दो भाग में विभाजित होता है, इसमें बहुत सारे भाग में खंडित हो जाता है। देखिए जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं, देखो एक ये देख लो, इसका एक भाग कट के मान लिया जाए ये एक भाग में विभाजित हो गया। अब इसी का जो है कोई भी पार्ट कट गया, कोई भी पार्ट कट गया, बहु विखंडन हो गया। ये इस तरह के जनन होते हैं अनुकूल परिस्थितियों में, विखंडन विधि द्वारा होता है। आ जाओ आगे देखते हैं, जीवाणु में विखंडन द्वारा जनन, विखंडन द्वारा जनन। ओके, सबसे पहले केंद्रक का विभाजन होता है, जिसको केंद्रक के विभाजन को कैरियो कैरियोकाइनेसिस कहते हैं, कैरियोकाइनेसिस कहते हैं। उसके बाद कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है और कोशिका द्रव्य के विभाजन को साइटोकाइनेसिस कहते हैं। ये पॉइंट मिलॉर्ड आप लोग जो है नोट कर लीजिएगा कि केंद्रक विभाजन को, केंद्रक विभाजन को, केंद्रक विभाजन को कैरी, कैरियोकाइनेसिस, काइनेसिस, ठीक है, कैरियो, कैरियो, कैरियोकाइनेसिस, ठीक है, कैरियोकाइनेसिस। और भैया और क्या, कोशिका द्रव्य विभाजन, अभी समझाएंगे दोनों चीज। कोशिका द्रव्य विभाजन, द्रव्य विभाजन किसको कहेंगे, कोशिका द्रव्य विभाजन को कहेंगे साइटोकाइनिन। क्या बोलेंगे, साइटोकाइनिन, साइटोकाइनेसिस, क्या बोलेंगे? साइटोकाइनेसिस बोलेंगे। ओके, ये चीजें समझ लो। ये क्या है? एक सेल है, समझ लो, सीधी बात, एक सेल है। और यह जो है यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले इसमें क्या होता है, ये केंद्रक का विभाजन होता है। ये क्या है? केंद्रक है। ये देखो, यहाँ पे देखो, केंद्रक, केंद्रक, फिर क्या होगा? कोशिका द्रव। ये क्या है? कोशिका द्रव। यहाँ पे देखो कोशिका द्रव, कोशिका द्रव, ठीक है, कोशिका द्रव, ये जो पॉइंट पॉइंट करके दे रहे हैं, कोशिका द्रव, कोशिका द्रव, ठीक है। इसमें क्या होता है, केंद्रक का धीरे धीरे विभाजन होता है और केंद्रक के विभाजन होने के बाद देखो यहाँ पे पूरा चीज समझ लो, ठीक है, कहाँ पे क्या हुआ, कैरियोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस विभाजन होता है और यहाँ पे साइटोकाइनेसिस, मतलब सबसे पहले केंद्रक का विभाजन हुआ और केंद्रक के विभाजन होने के बाद कोशिका का विभाजन हो जाता है, केंद्रक के विभाजन के बाद कोशिका का विभाजन हो जाता है जिसको साइटोकाइनेसिस बोला जाता है, और उसके बाद दो पुत्री बीजाणु विभाजित हो जाता है। ये क्या हो गया? संतति। क्या हो गया? संतति, संतति का विभाजन हो जाता है। पुत्री कोशिका बोला जाता है इसको, पुत्री बोल सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत जी यहाँ तक? आइए हम लोग आगे समझते हैं, ज्यादा इसमें झोल नहीं करना है। माइक्रो माइक्रोप्लाज्मा, ठीक है, माइक्रोप्लाज्मा जो होता है यह सबसे छोटी कोशिका है जिसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। देखो ये जो है सबसे छोटी कोशिका है, ठीक है, जिसमें कोशिका भित्ति नहीं। ये हो गया कैप्सूल, कैप्सूल और कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली इसमें जो है नहीं पाया जाता है। लेकिन यह एक ऐसे जीवित कोशिका है जो बिना ऑक्सीजन के भी जीवित रह सकता है। और इसकी आकार की बात करें तो 0.3 माइक्रोमीटर की होती है माइक्रोप्लाज्मा। माइक्रोप्लाज्मा के बारे में समझ में आया? यह सबसे छोटी कोशिका होती है और इसमें कोशिका भित्ति भैया नहीं होती है, और यह एक ऐसी जीवित कोशिका है जो बिना ऑक्सीजनों के जी लेगा, ठीक है। और इसकी आकार सबसे छोटा होता है 0.3 माइक्रोमीटर, ठीक है। और इसका जो लगभग होता है ज़्यादा से ज़्यादा 3 माइक्रोमीटर होता है, ठीक है, माइक्रोमीटर होता है। ओके, आइए आगे हम लोग देख लेते हैं, आगे हम लोग देख लेते हैं। यो मैंने आप लोग को पहले पढ़ाया था लिपोप्रोटीन झिल्ली, इसी को बोला जाता है, उसके ऊपर जो रहता है ये लिपोप्रोटीन झिल्ली होता है, लिपिड जिसको बोला जाता है लिपिड, लिपिड जिसमें लिपिड और प्रोटीन और वसा रहता है। क्या रहता है? प्रोटीन और वसा रहता है, ठीक है, वसा। अब देखो इसमें घुलनशील आरएनए होता है, इसमें क्या होता है? घुलनशील आरए होता है, आरएनए। और ये जो हो गया राइबोसोम, राइबोसोम के बारे में बता ही दिए। और ये क्या हो गया, छोटा सा ये प्रोटीन हो गया, ये डीएनए हो गया। मतलब इसमें जो है माइक्रोप्लाज्म प्लाज्मा की कोशिका संरचना अगर देखेंगे तो इसमें लिपोप्रोटीन की झिल्ली होती है। यह जो है इनकी साइज की बात करें तो जीरो दशमलव तीन माइक्रोमीटर, ठीक है, माइक्रो माइक्रोमीटर होता है, माइक्रोमीटर होता है साइज। ये क्या है? साइज। ओके, अगर मैं बात करूं इसमें, इसमें कोशिका भित्ति नहीं होता, इसमें कोशिका, कोशिका भित्ति, भित्ति नहीं होती है, ठीक है, कोशिका भित्ति नहीं होती है। ओके, अब देखो भाई, ये हम थोड़ा एक कॉल कर लेते हैं, नहीं तो इसे में गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। चलो भाई एक सेकेंड का टाइम दीजिएगा, मैं बैटरी मंगवा लेता हूँ। चलो क्या करता हूँ, बैटरी मंगवा लेता हूँ। पंकज सर बैटरी दे दीजिएगा, एक ही बचा हुआ। चलो हम फोन नहीं करेंगे, यहीं पे थे, सुन गए। तो समझ में आया, लिपिडो लिपोप्रोटीन झिल्ली जो होता है, लिपिड तथा प्रोटीन, लिपिड इसको बोला जाता है, सीधी बात समझो। इसमें जो होता है प्रोटीन और वसा होता है, बना होता है इसमें। और ये जो होता है ना माइक्रो प्लाज्मा जो होता है, इसमें जो है कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता, कोशिका भित्ति होता ही नहीं है, ठीक है। लेकिन इसमें डीएनए और आरएनए होता है। और ये ऐसा जीवाणु है, ठीक है, ये जो ऐसा चीज है कि भैया बिना ऑक्सीजन वो किए जिंदा रहता है, ठीक है। दे दें खोल के कि लगा दीजिएगा चार्ज में। तो भाई साहब थोड़ा दस पंद्रह सेकेंड इंतजार कीजिए, हम एक बैटरी की जो है खोल के दोसर लगा रहे ताकि फिर कंटिन्यू चलते रहे। ओके, भागना नहीं इधर उधर। चलो भाई, तो आप लोग समझ गए माइक्रोप्लाज्मा, समझे ना जी? आवाज जा रहा है ना? हाँ आवाज जा रहा है। चलो भाई, माइक्रोप्लाज्मा कोशिका संरचना आप लोग समझ गए, जो बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रहते हैं। इनकी साइज जो है जीरो दशमलव पाँच माइक्रोमीटर होती है। और इसमें जो है लिपिडो लिपोप्रोटीन झिल्ली होता है, घुलनशील आरएनए होता है, डीएनए होता है, प्रोटीन होता है, राइबोसोम होता है, ठीक है। ज्यादा इसमें आगे हम लोग बढ़ते हैं, आ जाओ आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे देखते हैं एक कोशिकीय एक कोशिकीय कोशिका भित्ति रहित, ठीक है, एक जीवित प्रोक्रियोटिक जीव है। इसमें सबसे बाहर लिपिड, ठीक है, लिपिड और प्रोटीन, इसमें क्या है, लिपिड और प्रोटीन अर्थात लिपो प्रोटीन से निर्मित कोशिका झिल्ली बनाई होती है। उसी के बारे में पढ़ा रहे। एक कोशिका, एक कोशिकीय कोशिका भित्ति रहित एक जीवित प्रोक्रो प्रोक्रियोटिक जीव है, जिसमें सबसे बाहर क्या होता है, सबसे बाहर मैंने आप लोग को पढ़ाया लिपोप्रोटीन से निर्मित कोशिका झिल्ली बनाई जाती है। ये क्या है भैया, ये जो है पूरा जो देख रहे हैं ना, ये क्या है, अरे भाई साहब किधर हो, किधर हो जी, ये जो है, ये जो, ये जो देख रहे हैं, ये लिपोप्रोटीन झिल्ली बना होता है बाहरी, जो कि कोशिका झिल्ली बनाई बना होता है। आगे अगर हम लोग देखते हैं, इसमें कोशिक कोशिकांग अनुपस्थित रहता है, मतलब कोशिकांग मतलब माइटोकॉन्ड्रिया लाइसोम, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया लाइसोम जो है अनुपस्थित रहता है और इसमें डीएनए और आरएनए आरएनए दोनों पाया जाता है। इसमें कोशिका दर में सत्तर से प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है, सत्तर। <coughs> चलो भाई, जो है इसमें क्या होता है, डीएनए और आरएनए होता है, माइटोकॉन्ड्रिया और लाइसोसोम, ठीक है, लाइसोसोम ये भी हम लोग पढ़ेंगे, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। आ जाओ, अब हम लोग देखते हैं पोषण के आधार पर जीव दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। अब यहां से आपको मजा आएगा जी, ठीक है, यहां से मजा आना शुरू होगा। क्या होगा, मजा आना शुरू होगा। <clears throat> चलो भैया आ जाओ। अब देखो भैया हो, पोषण के आधार पर जीव दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं जीव। एगो होता है स्वयं पोषी जो अपने से खाना ले लेता है, एक होता है विषम पोषी जो दूसरा पे आश्रित रहता है, भैया ओकर वो आएगा तब हम खाएंगे। जैसे बघवा हो गया, हम लोग हो गए, हम लोग क्या है, विषम पोषी है ना जी, स्वयं पोषी है। कौन है सर जी, चावल दाल सब चीज तो हम ही से बनाते हैं। आप अपने से आश्रित नहीं है, मतलब स्वयं पोषी उसको कहेंगे जो सूर्य की प्रकाश लेकर, जमीन से जल लेकर अपने से वो ले ले। हम लोग को क्या करना पड़ता है, गेहूं को पकाना पड़ता है तब खाते हैं। हम लोग गेहूं पे आश्रित है, चावल पे आश्रित है, सब्जी पे आश्रित है। तो स्वयं पोषी, ठीक है, पोषण के आधार पर जीव दो प्रकार के होते हैं, एक स्वयं पोषी और एक विषम पोषी। आइए इस दोनों को कबाड़ते हैं, मतलब अच्छी तरह समझते हैं।
स्वयं पोषी जो अपना भोजन स्वयं बता, बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण द्वारा, प्रकाश संश्लेषण प्रकाश संश्लेषण द्वारा मतलब प्रकाश संश्लेषी, जिससे पेड़ पौधा हो गया, साइनोबैक्टीरिया हो गया, ठीक है। इसी में आता है प्रोस्टिटा जगत, जो डायनो प्ले प्लेजेनम, ठीक है, डायनोप्लेजेनम और युगलिनाइड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दूसरा देख लो, रसायनों का संयोजन और वियोजन द्वारा उत्पन्न ऊर्जा को उत्पन्न रसायन संश्लेषी कहते हैं, उत्पन्न रसायन संश्लेषी कहते हैं, जिस जो क्या हो जाता है मोनेरा में, क्या हो जाता है मोरेरा में। जो अपना भोजन स्वयं बनाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, जो अपना भोजन स्वयं बनाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्वयं पोषी कहते हैं। ये भी दो प्रकार के होते हैं, ये भी दो प्रकार के होते हैं, कहेंगे प्रकाश संश्लेषी, जो प्रकाश संश्लेषी के द्वारा भोजन तैयार कर लेते हैं, जो रसायनों के संयोजन और वियोजन द्वारा उत्पन्न ऊर्जा, उत्पन्न रसायन संश्लेषित करता है, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, ये रसायन हो गया और ये हो गया संश्लेषी। ये क्या हो गया रसायन और ये संश्लेषी, मतलब प्रकाश संश्लेषी द्वारा और दूसरा रसायन के द्वारा। तीसरी में आ जाता है प्रोस्टिटा जगत में डायनोप्लेजेनम और युगलिनाइड, मोनेरा, इस सब चीज के बारे में हम लोग चर्चा, मोनेरा ही पढ़ रहे हैं आप लोग, ठीक है। आ जाओ आगे हम लोग देख लेते हैं। पहले सबसे पहले विषमपोषी देख लो भैया, भैया हो विषम पोरोस, विषम पोषी समझ में आ रहा है, मतलब कि दोसर के गर्लफ्रेंड पे लाइन मारना <laughs> समझ में आया जी नहीं ना। आ जाओ मृतजीवी, मृतजीवी जो होता है ना, ये मृतजीवी जो होता है ये क्या करता है, मशरूम हो गया जैसे कुकुरमुत्ता। अब देखो कहीं कहीं मशरूम को ही कुकुरमुत्ता बोला जाता है, लेकिन गलती नहीं खे करने का, मतलब नहीं करने का। मशरूम अलग है जी, कुकुरमुत्ता अलग होता है। काहे कि बच्चे का कमेंट आया कि मशरूम और कुकुरमुत्ता साथ होता है, जी नहीं, कुकुरमुत्ता अलग होता है या गोबर छत्ता, ये सब अलग अलग होता है, ठीक है, मशरूम अलग होता है। मृतजीवी, मृतजीवी जो है दूसरे जीव पे, मरे हुए जीव पे आश्रित रहता है, वो मृतजीवी हो गया। परजीवी जो पादप, जो परजीवी में क्या आता है, अगर मैं बात करूं ये दोसर जीवित, जीवित जीवों पर आश्रित रहने वाले को परजीवी कहते हैं। और यहाँ पे है प्राणी संपोषी। <clears throat> प्राणी संपोषी जो होते हैं इसमें क्या होते हैं, ये निगल के खाने वाले को क्या कहते हैं, प्राणी संपोषी कहते हैं। आइए देखते हैं हम लोग एक एक चीज को समझते हैं। अब ये देखो परजीवी होता है, ये जो जैसे पादप की अगर हम लोग बात करते हैं, अमरबेल, अमरबेल जंतु, जू, जू मतलब समझते हैं, जू मतलब चिड़ियाघर नहीं, ढीला इनमें रहता है ना जी ढीला, और अपने आप लोग क्या बोलते हैं नहीं बोलते हैं, लड़की के माथा में ज़्यादातर फड़ल रहता है, है कि नहीं जी। तो अमरवेल जो है ना पतली सी होती है, ये देख रहे हैं ना डायग्राम, ये पतली सी होती है, कोनो गाछ पे फेंक दीजिए अपना मौज मस्ती में रहता है, कोई टेंशन नहीं। ओके आ जाओ अलग अलग करके समझने की कोशिश करते हैं। ये हो गया भैया मशरूम जो हम लोग खाते हैं। हाई देख लो, ये है कुकुरमुत्ता, जो रेड कलर के ऊपर पे छत्ता रहता है ओकरे कहा जाता है कुकुरमुत्ता। ओके जगत मोनेरा <clears throat> खत्म हो गया, जगत मोनेरा खत्म। अब यहां से हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, जगत प्रोस्टिटा पढ़ने वाले हैं, प्रोस्टिटा पढ़ने वाले हैं, ठीक है, जगत प्रोटिस्टा पढ़ने वाले हैं। यहां सब हम लोग शुरू करेंगे। अभी तो आप लोग का एक खत्म हुआ, हम लोग को पढ़ना कितना है, पांच गो, एक घंटा तीस मिनट यही में ले लिए हम, ठीक है। लेकिन टेंशन मत लीजिए, और भी अच्छी तरह से हम आपको पढ़ाएंगे, टेंशन नहीं लेना है, पूरा समझना है। जगत प्रोस्टिटा, किंगडम प्रोस्टिटा जो होता है, जगत प्रोस्टिटा, प्रोटिस्टा, ठीक है। यहाँ देखो मेरा प्रोनाउंस थोड़ा गड़बड़ है मेरे भाई, अब कोई कमेंट मतलब प्रोटिस्टा होता है, ठीक है, प्रोस्टिटा हम पढ़ते हैं, अगर स्लो बोले तो ठीक आएगा, ठीक है। जगत प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा जगत में सभी एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीवों को रखा गया है। जगत प्रोटिस्टा जगत में सभी एक कोशिकीय और यूकैरियोटिक जीवों को रखा गया है। जगत प्रोटिस्टा के जीव को निम्न पांच भागों में बांटा गया। एक हो गया क्राइसोफाइट, क्राइसोफाइट, डायनोफ्लैजिलेट और दूसरा हो, तीसरा हो गया यूग्लिनाइड और अवपंक कवक और प्रोटोजोआ। अब यहां से देखो भैया, यहां से हमको समझना होगा जगत प्रोटिस्टा में अब हम लोग को ये पांचों के बारे में पढ़ना होगा, समझ में आ रहा है ना। तो वहीं से हम लोग शुरू किए थे, एगो आप लोग का खत्म हुआ अभी, अभी जो है एगो जगत मोनेरा खत्म हुआ है, ठीक है, जगत मोनेरा खत्म हुआ है। अब हम लोग पढ़ रहे हैं जगत प्रोटिस्टा, जगत प्रोटिस्टा पढ़ रहे हैं। तो जगत प्रोटिस्टा जो है जीवों को निम्न पांच भागों में बांटा गया, एक क्राइसोफाइट, एक डायनोफ्लैजिलेट और युगले युगलिनाइड और अवपंक कवक और प्रोटोजोआ। आइए हम लोग समझते हैं यहाँ पे। <clears throat> क्राइसोफाइट, क्राइसोफाइट जो होता है इसके अंतर्गत डायटम एवं सुनहरे शैवाल <clears throat> को रखा गया। अगर मैं बात करूं आवास का तो ये लवणीय एवं अलवणीय, मतलब नमक जहां रहता है वहां भी रहता है और जहां नमक नहीं पाया जाता वहां भी रहता है। अब देखो का, क्राइसोफाइट जो होता है, क्राइसोफाइट जल धाराओं के साथ मुक्त रूप से तैरते रहता है। पोषण विधि इसकी है स्वयंपोषी। ये जो देख रहे हैं ना, ये क्या है, ये क्या है, क्राइसोफाइट है। और ये जो है क्राइसोफाइट जो है डायटम, डायटम क्या होता है आगे हम समझाएंगे। डायटम और सुनहरे शैवाल में, शैवाल को रखा गया इसमें। अगर आवास स्थान को पूछा जाए तो ये लवणीय और अलवणीय दोनों जगह पे फिट है। और क्राइसोफाइट जो है, क्राइसोफाइट ये जो है जल में तैरते हुए मुक्त और रहता है, कोई टेंशन की बात नहीं है। और अगर इसकी पोषण की विधि जाननी हो तो भैया स्वयं पोषी, स्वयं पोषी मतलब अपने से सब, सब काम करता है। आइए डायटम समझ लीजिए बेटा। डायटम में साबूदाने, ठीक है, साबूदाने के समान दोनों ओर से आच्छादित कोशिका पाई जाती है। इसकी कोशिका भित्ति में सिलिका पाया जाता है। क्या पाया जाता है? सिलिका पाया जाता है। अब आगे प्रश्न आता है कि डायटम मृदा क्या है। डायटम मृदा क्या है तो समझिएगा, सिलिका की उपस्थिति के कारण इसका अपघटन नहीं हो पाता है, जिसे कोशिका भित्ति के अवशेष उसके परिवेश में आवास में एकत्रित होता है तथा कई वर्षों तक एकत्रित होने के बाद होने के बाद यह मृदा के ढेर के रूप में बन जाता है, जिसे डायटामी मृदा भी कहा जाता है। ओके, तो डायटम समझ में आया आप लोग को। आइए आगे हम लोग समझते हैं। डायटम मृदा का उपयोग कणमय होने के कारण, इसमें जो होता है छोटा छोटा कणमय होता है, और इसका उपयोग जो है तेल सिरप, तेल सिरप निंदस, निंदियन, निंदियन होता है, निस्यंदन, निंदियन होता है ना भाई, ये गलत लिखा गया है कि निंदियन होता है। चलो निंदयन, ये निस्यंदन लिखा गया है, निंदयन तथा पॉलिश के लिए किया जाता है। कणमय होने का कारण इसका उपयोग तेल और सिरप के निंद निंदयन और पॉलिश के लिए किया जाता है। <clears throat> अभी और समझते हैं हम लोग डायनोफ्लैजिलेट, ठीक है, डायनोफ्लैजिलेट, आइए समझते हैं डायनोफ्लैजेलेट, ठीक है जी। दिल है कि मानता नहीं, चलो समझ में आ रहा है आप लोग को। हम्म। आइए देखते हैं। अगर आवास स्थान की बात किया जाए तो अधिकांश समुद्री लवणीय जल में ये पाए जाते हैं। और डायनोफ्लैजिलेट एवं डायनोफ्लैजिलेट जो होता है ये पो, स्वयं पोषी होता है, ठीक है। और प्रकाश संश्लेषण की बात करें, इसमें उपस्थित प्रमुख वर्णकों के कारण ये जो है इसका प्रमुख वर्णक है, वर्णकों के कारण हरा, पीला, नीला, भूरा अथवा लाल दिखता है। और इसको हम दिखाएंगे भी। डायनोफ्लैजिलेट के कोशिका भित्ति के बाहर सतह पर सेल्यूलोज की कड़ी पुटिकाएं होती है, सेल्यूलोज की कड़ी पुटिकाएं होती है। आगे बढ़ो, लाल तरंगे क्या है? मैंने बताया जब लाल डायनोफ्लैजेलेट की संख्या में विस्फोट होता है, उसके संख्या में अगर विस्फोट होता है, बढ़ोतरी होता है, जिससे क्या होता है, समुद्र का जल जो है लाल दिखने लगता है। आई होप यहाँ आप देख रहे होंगे, जिसे लाल तरंगे कहते हैं। और इतनी बड़ी संख्या के जीव इतनी बड़ी संख्या के जीव विष से निकलने निकले जीव विष के कारण मछली, इसमें ये गलत लिखा गया, टाइपिंग गलत किया गया है। ये जो डायनोफ्लैजिलेट होता है इससे विष निकलता है, और विष निकलता है तो जो समुद्री जीव होते हैं, मछली होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। किसके कारण? किसके कारण? डायनोफ्लैजिलेट के कारण। अगर डायनोफ्लैजिलेट का संख्या अगर बढ़ती है तो पूरे समुद्र में क्या होता है, छा जाता है और लाल रंग का दिखाई देने लगता है। इससे विष निकलता है, विष का उत्सर्जन होता है और धीरे धीरे करके सब मछली उछली को मार देता है। देख रहे हैं पिक्चर में। अब अब हम लोग ये देख लेते हैं युगलिनाइड, इग्लिनाइड, ये समझिए थोड़ा सा ध्यान से। युगलिनाइड जो होता है, यहाँ पर मैंने पिक्चर दे दिया आप लोग को। अभी पिक्चर में बहुत सारी चीज है तो उसको हम लोग को नहीं पढ़ना है, तब का पढ़ना है सर, जो पढ़ना है वही पढ़ना है। देखो, यह स्वच्छ एवं स्थिर जल में पाया जाता है, पाए जाने वाला जीव है। इसमें दो कसाब होता है, जिसमें एक छोटा कसाब होता है जो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है तो दे दिए, ठीक है। तथा एक लंबा कसाब होता है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये प्रकाश संश्लेषी होते हैं, परंतु प्रकाश ना हो तो परपोषी के तरह यह व्यवहार करता है, जैसे युगलिना। युगलिना जो है स्वयंपोषी होता है, जब प्रकाश होता है स्वयंपोषी, और जब प्रकाश नहीं होता है तो वो क्या करता है, वो क्या करता है जी, वो परपोषी हो जाता है, दूसरे पास हो जाता है, बिस, ठीक है। ये क्या है, फ्लैजिलम है। ये क्या है, फ्लैजिलम है। और इसमें दो फ्लैजिलम होता है, एक छोटा होता है, एक बड़ा होता है। ये जो है प्रकाश की उपस्थिति में स्वयंपोषी होता है, प्रकाश के अनुपस्थिति में अनुपस्थित में परपोषी बन जाता है। ओके, परपोषी जैसा व्यवहार करता है। ओके, आइए अगले प्रश्न की ओर हम लोग अगले प्रश्न कहते हैं, अगले स्लाइड पे देखते हैं। अवपंक कवक, जिसे सलाई स्लाइम मोल्ड, ठीक है, स्लाइम मोल्ड भी कहा जाता है, यह एक मृत जीवी प्रो, प्रोटिस्टा है जो सरी गली हुई टहनियों, जैसे कि अगर मैं बात करूं, आ, देखो भैया हमारा ड्राइंग जो है गेल गुजरल है, ठीक है, तो इसलिए आप लोग हमसे तो अच्छा बनाते होंगे, हैं सर बना लेते हैं, हैं सर बना लेंगे, हैं सर बना लेंगे, तो बना के दिखाइए तो हमको, कहेगा हमरा से अच्छा बना लेंगे, बना के दिखाइए हमको, देखते हैं कितना वो बच्चा आप लोग को बनाने आता है।
चलो भैया ये हो गया। इस सड़ा गला जो टहनी होता है ना, टहनी एवं पत्ती जो होता है उसमें पाया जाता है। ये मृतजीवी प्रोटिस्टा जो सड़ी हुई गली हुई पत्ती होता है, पेड़ पत्ती होता है, वही में ये पाया जाता है। और ये अनुकूल परिस्थिति में जब भोजन प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है तब प्रोटिस्टा के जीव आपस में जुड़ सक जुड़ कर एक संरचना बना लेती है जिसे प्लाज्मोडियम कहते हैं। किस क्या कहते हैं? प्लाज्मोडियम कहते हैं। जो विपरीत परिस्थितियां आने पर यह अलग होकर पुट्टी बीजाणु बना लेते हैं। क्या होता है, जब इसका जो है भोजन जो है प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है, प्रोटिस्टा क्या करता है, आपस में जुड़ जाता है, आपस में क्या करता है, जुड़ कर संरचना बना लेता है जिसे प्लाज्मोडियम कहते हैं। और विपरीत परिस्थिति में क्या होता है, यह अलग रह होकर पुट्टी बीजाणु बना लेता है। ओके, आ जाओ प्रोटोजोआ अब हम लोग पढ़ लेते हैं। क्या पढ़ लेंगे? प्रोटोजोआ एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव है। प्रोटोजोआ जो है एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव है जो सभी प्रोटोजोआ, जो सभी प्रोटोजोआ परपोषी, मतलब सभी प्रोटोजोआ जो होता है परपोषी दूसरे जीव में रहकर, मतलब दूसरे जीव में रहकर होते हैं जो परभक्षी या परजीवी के रूप में रहते हैं। सभी प्रोटोजोआ जो होता है परपोषी होते हैं जो परभक्षी या परजीवी के रूप में होते हैं, दूसरे जीव में रह के चूसते रहता है। बात समझाए थे इस दिन पहले। ये प्राणियों के पुरातन मतलब प्राचीन काल से संबंधी है। परभक्षी का मतलब होता है दूसरे जीव को मारकर खाने वाला, दूसरे जीव को मारकर खाने वाला। प्रोटोजोआ है एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव है जो सभी, सभी प्रोटोजोआ जो होता है क्या होता है, परपोषी होता है। क्या होता है? परपोषी होता है, मतलब दूसरे जीव को अपना भोजन बनाता है। आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं प्रोटोजोआ के प्रकार को अब हम लोग समझते हैं। आकार के आकार पर, आकार के आधार पर चार प्रकार से बांटा गया। प्रोटोजोआ एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव है, ठीक है। ये सभी जो प्रोटोजोआ होता है क्या होता है, परजीवी होता है, मतलब दोसर जीवी पे आश्रित रहता है। इसके अगर आकार पे बात करें कि प्रोटोजोआ का प्रकार, टाइप ऑफ प्रोटोजोआ आकार के आधार पर चार प्रकार से बांटा गया। अमीबीय प्रोटोजोआ, कास <clears throat> ये अक्षामी भी होता है ना, कास कासमी भी प्रोटोजोआ या पक्ष्माभी प्रोटोजोआ, स्पोरोजोआ, ठीक है। इस पे थोड़ा नाम पे हमको शक हो रहा है, मैं नेक्स्ट स्लाइड देख लेता हूं, रुको।
हाँ कास, ठीक है ठीक है। तो वही याद रखना है, आकार के आधार पर चार प्रकार के होते हैं प्रोटोजोआ। कहेंगे कौन कौन सा सर? अमीबीय प्रोटोजोआ, कासामी भी, कासाम भी प्रोटोजोआ, पक्षामा भी प्रोटोजोआ, स्पोरोजोआ, ठीक है, स्पोरोजोआ। <clears throat> आइए <clears throat> अमीबीय प्रोटोजोआ पढ़ते हैं इसके आवास स्थान के बारे में। यह जीवधारी स्वच्छ जल, समुद्री जल और नम मृदा में पाया जाता है। इसमें भोजन को पकड़ने एवं गमन के लिए कूटपाद होता है। जैसे कि मैं बात करूं अमीबा का, अमीबा का आकार अनिश्चित होता है, आकार जो है उसका सुनिश्चित नहीं होता है। देखो भैया हम बना रहे हैं ड्राइंग किसका है, यह ये तो अरे अपना क्या बन जाता है यार। चलो ये क्या हो गया, अमीबा। चलो ये जो है इसी को बोला जाता है कूटपाद। कूटपाद जैसे देखता है खाना, अमीबा देखा खाना, पट से दाब लेता है, अपने अंदर घुसेर लेता है। तो ये जो है इसी को बोला जाता है कूटपाद, ठीक है। कूटपाद पाए जाते हैं जो समुद्र में पाए जाने वाले अमीबीय प्रोटोजोआ की सतह पर, क्या अमीबीय प्रोटोजोआ की सतह पर क्या होता है, सिलिका का कवच पाया जाता है, ठीक है। सिलिका मिट्टी में पाए जाने वाले रासायनिक तत्व है। सिलिका क्या है, मिट्टी में पाए जाने वाले रासायनिक तत्व है। उदाहरण के लिए एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, ठीक है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका जो मानव में अमीबीय, अमीबियासिस रोग को पैदा उत्पन्न करता है, जो आंत में, आंत से संबंधित है, ठीक है। अब देखो अमीबीय प्रोटोजोआ एक बार फिर से रिपीट करते हैं। यह जो है इसके आवास स्थान पूछे तो एकदम स्वच्छ समुद्री जल में नम मृदा में पाया जाता है। दूसरी बात कि भैया इसमें भोजन को पकड़ने और गमन करने के लिए कूटपाद पाया जाता है, जो समुद्र में, जो समुद्र में पाए जाने वाले अमीबीय प्रोटोजोआ की सतह पर क्या होता है, सिलिका का कवच होता है। सर सिलिका का होता है, सिलिका मिट्टी में पाए जाने वाले रासायनिक तत्व है। उदाहरण के लिए एंट अमीबा हिस्टोलिटिका मानव में अमीबियासिस रोग उत्पन्न करता है जो आंत से संबंधित होता है। आइए आगे हम लोग देखते हैं कासा, कसा, कसाम्भी प्रोटोजोआ। अब इसको समझते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे इस समूह में सदस्य परजीव, सदस्य जो होते हैं परजीवी होते हैं और इनके शरीर पे कसाम भी फ्लैजिला पाया जाता है। आवास स्थान की बात करें तो स्वच्छ जल या लवणीय जल में परजीवी के रूप में पाया जाता है। मतलब अगर इसकी पोषण की बात करें तो कैसा होता है, अगर पोषण की बात करें तो परजीवी होता है। उदाहरण के लिए ट्रिपे, ट्रिपे ठीक है, ट्रिपेनोसोमा यह एक कास कसामी भी प्रोटोजोआ है जो निंद्रालु रोग जनक होते हैं। जकरा भैया नींद नहीं आता है रातों में, ठीक है, जिसको नींद नहीं आता है रातों में तो उसको दे दीजिए ये ट्रिपेनोसोमा। ट्रिपेनोसोमा यह एक कास कसाम भी प्रोटोजोआ है जो निंद्रालु रोग जनक है, निंद्रालु रोग रोग जनक है। ये देखिए फ्लेजिला, यही है फ्लेजिला, ठीक है। अब देखो इस समूह के सदस्य परजीवी होते हैं और इसके शरीर पर आ, कसाम, ठीक है, कसाम फ्लेजिला पाया जाता है और यह स्वच्छ जल, लवणीय जल एवं परजीवी पोषण कैसा होता है, परजीवी होता है। और ये ट्रिपेनोसोमा यह एक कसाम भी प्रोटोजोआ है जो निंद्रालु रोग जनक कहा जाता है। आइए आप देखो पक्षमाभी प्रोटोजोआ समझिए, ये एकदम चप्पल जैसन होता है, ये लड़का वाला चप्पल है कि लड़की वाला जी? हाँ चलो भाई। <clears throat> ये जलीय तथा अत्यंत सक्रिय गति करने वाला जीवधारी है क्योंकि इसके शरीर पर हजारों की संख्या में हई देखो हई देखो पक्षमाभ पाया जाता है। पक्षमाभ गमन के अतिरिक्त भोजन को मुक्त तक पहुंचाने का कार्य करता है। जैसे ले लीजिए पैरामीशियम, ये क्या है भैया? पैरामीशियम है। क्या है? पैरामीशियम है। और इसमें देखिए ये क्या है? पक्षमाभ है। ये क्या है? पक्षमाभ है, पक्षमाभ, पक्षमाभ, ठीक है, पक्षमाभ, ये क्या है? पक्षमाभ होता है, पाया जाता है जो हजारों की संख्या में होता है इसमें। तो पक्षमाभी प्रोटोजोआ ये जलीय तथा अत्यंत सक्रिय गति करने के करने वाले जीवधारी होते हैं। ओके, ये जो है जीवधारी होते हैं क्योंकि इसके शरीर पर हजारों की संख्या में पक्षमाभ पाए जाते हैं। पक्षमाभ गमन करने के लिए अतिरिक्त भोजन को अतिरिक्त भोजन मुक्त तक पहुंचाने का ये क्या करते हैं, कार्य करते हैं। बेटा उदाहरण के लिए पैरामीशियम हई जो देख रहे हैं ना, ये क्या है? पैरामीशियम, एकदम लगेगा लड़की के चप्पल जैसन, हैं, लड़कों के चप्पल कह सकते, लेकिन डिजाइन है ना इसमें, पक्षमाभ है, तो इसको इसलिए हम बोले लड़की वाला चप्पल। देखिएगा लड़की के हर चीज में थोड़ा ना थोड़ा डिजाइन निकाल दिया जाता है। लड़का का देख लो भैया, हमारा टी शर्ट देख लो, एकदम सिंपल, कोई डिजाइन नहीं, कुछ लिख लो उखल नहीं है, लिखा रहता है, हालांकि टी शर्ट में लिखा रहता है, लेकिन लड़की को देखिएगा ऐसे कर ऐसे वाला टी शर्ट रहेगा, यहाँ से बाह दिख रहा है तो कभी यहाँ से ई दिख रहा है, अलग अलग तरह के डिजाइन होता है। हम फैशन पे नहीं बोल रहे हैं, थोड़ा मजाक लिए बोल रहे हैं, <laughs> समझ में आ रहा है ना। आ जाओ भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं। स्पोरोजोआ, स्पोरोजोआ का होता भैया, ये इस समूह में वैसे जीवधारी आते हैं जिनके जीवन कर्म में संक्रमण योग्य बीजाणु जैसे अवस्था में पाया जाता है। क्या होता है? अवस्था में पाया जाता है। अब बात समझ में आएगा नहीं आएगा सर? कैसे नहीं आएगा, पूरा समझाएंगे, टेंशन मत लीजिए।
अभी तो एक ही गो खत्म हुआ <laughs> बहुत बाकी है, एकदम मजे से हम लोग पढ़ लेंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है, कोई झिकझाक नहीं। ओके, <clears throat> इस समूह में वैसे जीवधारी आते हैं जिनके जीवन चक्र संक्रमण योग्य बीजाणु जैसे अवस्था में पाए जाते हैं, जो संक्रमण कर सके उसी को बोला जाता है स्प्रोजोआ। ठीक है, स्प्रोजोआ में गमन अंग जो होता है अनुपस्थित रहता है, मतलब चलने फिरने वाला ये नहीं है। उदाहरण के लिए प्लाज्मोडियम परजीवी मलेरिया रोग उत्पन्न करता है। प्लाज्मोडियम में अलैंगिक बहु खंडन द्वारा केंद्रक का मुक्त विभाजन हो करता है और प्लाज्मोडियम मानव शरीर में अलैंगिक जनन द्वारा बहुखंडन द्वारा वृद्धि करता है। ये सारे पॉइंट्स आप लोग को याद रखना है। स्पोरोजोआ में आप लोग समझे इसमें क्या होता है भाई, इसमें क्या होता है, इसमें जो है इसमें वैसे वैसे जीवधारी आते हैं जो संक्रमण योग हो। स्पोरोजोआ में जो है गमन अंग नहीं होता है। उदाहरण के लिए समझ लीजिए, उदाहरण के लिए प्लाज्मोडियम समझ लीजिए, प्लाज्मोडियम परजीवी जो मलेरिया रोग उत्पन्न करता है। प्लाज्मोडियम में अलैंगिक बहुखंडन द्वारा केंद्रक का मुक्त विभाजन करता है। प्लाज्मोडियम मानव शरीर में अलैंगिक जनन द्वारा, मानव शरीर में अलैंगिक जनन द्वारा बहुखंडन द्वारा वृद्धि करता है। ओके, आ जाओ भाई, पंच जगत पद्धति, सॉरी पांच जगत पद्धति में हम लोगों ने जगत मोनेरा, जगत प्रोटिस्टा पढ़ लिए, कोई दिक्कत? दो खत्म हुआ और दो घंटे होने वाली है। आपको लग रहा होगा सर जी कहीं पांच पढ़ना है तो कहीं पांच घंटा तो नहीं लग जाए। देखो भाई क्या होता है, पढ़ा रहे तो एक एक चीज को पढ़ाएंगे ना, पढ़ा रहे हैं तो एक एक चीज को पढ़ाएंगे। अब पांच घंटा लग जाए या छह घंटा लग जाए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब अब तो वीडियो बनने के बाद ही पता चलेगा कितने घंटे की होगी। तो अभी दो घंटे हो गए, दो चीज क्लियर हुआ। अब जगत फंजाई, जगत फंजाई, हालांकि मैं आप लोग को जगत प्लांटी और जगत एनोमिलिया, ठीक है, इसके बारे में हम लोग ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि पादप और जंतु के बारे में तीसरा जो चैप्टर आएगा ना, तीसरा जो चैप्टर आएगा उसमें यही दोनों दे रखा, जगत प्लांटी जगत एनिमिलिया, तो आराम से समझ सकते हैं, लेकिन समझेंगे यहाँ पे भी, ठीक है। जगत फंजाई अब हम लोग पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? जगत फंजाई। जगत फंजाई में कवक के बारे में अध्ययन करेंगे। अब भैया एगो यहाँ पे चीज दे दी है, कवकों का अध्ययन माइक्रोलॉजी कहलाता है, शैवाल का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है और कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहा जाता है और आपके biology का अध्ययन को कराने वाले को aryan sir कहते हैं। ओके जी, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, आज आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखो कवक का अगर हम लोग आवास स्थान की बात करें, ये जो होता है जगत फंजाई, कवक के बारे में हम अध्ययन करेंगे, मतलब जगत फंजाई कवक के बारे में ही होता है, कहे कि जगत फंजाई कवक को ही बोला जाता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग कवक के बारे में ही पढ़ेंगे। आइए देखते हैं हम लोग अब हम लोग देखते हैं कवक का आवास। कवक सर्वाप सर्वव्यापी अर्थात सभी जगह पर पाए जाने वाले, जैसे मिट्टी में, जल में, वायु में ये पाया जाता है। कवक अधिकांशतः नम अर्द्र मतलब गर्म आवासों में सर्वाधिक वृद्धि करता है, गर्म आवास में जो है वृद्धि करता है। <clears throat> देखो कवक जो है गर्म स्थानों में जो है वृद्धि करता है। ओके, आज आगे देखते हैं हम लोग क्या कारण है कि देखो, अब देखो एक और आ गया जीवन यापन के लिए, क्या कारण है कि भोजन की पर, परिरक्षित करने के लिए फ्रिज में रखते हैं, मतलब सुरक्षित रखने के लिए। भैया काहे हम फ्रिज में रखते हैं बात जानते हैं, गर्मी में जो है ना, ये जो मौसम चल रहा है भैया, एक तो हालत खराब, हर चीज़ में खराब कर देता है। हमको तो भैया पसंद है ठंडी, आप लोग को क्या पसंद है आप लोग कमेंट करके बताना। हमको ठंडी में मजा आता है, एकदम स्वेटर वेटर पहनो, आराम से मौज मस्ती से सुतल रहो, ज़्यादा कुछ नहीं है। इसमें क्या होता है, पसीना लड़ लड़ चूल्हे जाता है, काम करते जाओ पसीना चूते जाएगा। लेकिन एक चीज़ होता है इसमें ब्लड जो है ज़्यादा, ब्लड का सर्कुलेशन जो है अधिक रहता है इसमें गर्मी में। अब लेकिन होता क्या है भैया, हम खाना बनाए और दो तीन घंटे चार घंटे बाद खाना खाने लायक नहीं रहता। वैसे भी गर्मी के मौसम में ताज़ा भोजन करना चाहिए। लोगों को कैसा भोजन करना चाहिए? ताज़ा भोजन करना चाहिए ताकि बीमार ना पड़े, ठीक है। गर्मी में क्या होता है, इसमें इसमें क्या होता है समझ लीजिए। आइए, क्योंकि फ्रिज का तापमान सामान्यतः तापमान से बहुत कम होता है, अतः निम्न ताप पर कवक और सूक्ष्मजीव की वृद्धि अवरुद्ध हो जाती है। अतः भोजन को परिरक्षित मतलब सुरक्षित रखने के लिए हमें फ्रिज में रखना चाहिए। आप कहिएगा बाबूजी एगो फ्रिज वाला ला दीजिए, सर जी बोले हैं कि फ्रिज में खाना रखना है, तो चार लाठी खा जाइएगा। ओके चलो भाई, जहाँ मतलब हालांकि गर्मी में एक बार भोजन कम भोजन करना ही सही माना जाता है, जिसको फ्रिज होगा तो वो फ्रिज में ऑलरेडी पहले से यूज करते होंगे, ठीक है। चलो भैया आ जाते हैं। क्या होता है कि अधिक तापमान में क्या होता है, कवक जो है उत्पन्न हो जाते हैं, सूक्ष्म जीवी जीव का उत्पन्न हो जाता है। लेकिन ठंडा में जो नॉर्मल ताप टेम्परेचर से जो है फ्रिज का टेम्परेचर बहुत ही कम होता है। ये बहुकोशिक कवक का लक्षण की अगर हम लोग बात करें, ये बहुकोशिकीय मतलब बहुत से कोशिके के बने होते हैं। यूकैरियोटिक मतलब स्पष्ट रूप से केंद्रक होते हैं। यूकैरियोटिक किसको कहते हैं, आप लोग बार बार पूछ रहे थे ना। यूकैरियोटिक कहते हैं जिसमें स्पष्ट रूप से केंद्रक बने होते हैं। ये सर्वव्यापी होते हैं, सभी जगह मिलते हैं। सर्वव्यापी का मतलब सभी जगह होते हैं, सभी जगह होते हैं। ये विषम पोषी, विषम पोषी होते हैं। इसमें हरित लवक नहीं पाया जाता है। ये नम एवं गर्म स्थानों पर सर्वाधिक वृद्धि करते हैं। ओके, इतना ही समझ लेना है आप लोग को। आइए कवक में पोषण की विधि हम लोग समझते हैं। कवक में विषम पोषण पोषण होती है, विषम पोषण पोषी पोषण होते हैं। कवक में विषम पोषी पोषण होते हैं। ओके, हम्म। आ जाओ भाई। पोषण वह प्रक्रम है जिसके द्वारा कोई भी जीव पोषक तत्व को ग्रहण कर उसका उपयोग करते हैं। पोषक, पोषण वह प्रक्रम है जो कोई भी जीव पोषक तत्व को ग्रहण करते हैं, उसे ही क्या कहते हैं? पोषण। जीवों में पोषण की दो विधियां होती है। जीवों में पोषण की दो विधियां होती है, एक स्वयं पोषी, स्वयं पोषण और एक परपोषण या विषम पोषण। दोनों को ही बोला जाता है, परपोषी बोलिए या विषम पोषी बोलिए। तो आइए हम लोग समझ लेते हैं आगे। कवक में विषमपोषी, कवक में विषमपोषी परजीवी कवक और एक होता है मृतजीवी कवक। हो भैया, परजीवी कवक केकरा कहेंगे? आप समझ गए ना? समझे कि नहीं समझे? दोसर के गर्लफ्रेंड पे लाइन मारने के तरह ये होता है परजीवी। अब मृतजीवी के मतलब जेकर कन्या ही मर गई हो, ठीक, गर्लफ्रेंडे मर गई ना, गर्लफ्रेंड मारेगी तो फिर बड़ा दिक्कत, ठीक है। ये कवक जो पेड़ पौधे जंतुओं में परजीवी के रूप में पाए जाते हैं और उसमें भोजन प्राप्त कर लेते हैं। ये जो कवक होते हैं पेड़ पौधे जंतुओं में जो है परजीवी के रूप में पाए जाते हैं और उससे ही भोजन प्राप्त कर लेते हैं। अब मृतजीवी कवक क्या होता है भैया? ये कवक जो मृत कार्बनिक, जो मरा हुआ चीज रहता है, सड़ा गला चीज, उससे अवशोषित करके भोजन को प्राप्त करता है। बात समझ में आ रहा है ना? हम्म। चलो भैया आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं। इसमें नोट्स करके लिख लीजिएगा कि कवक अपना भोजन अवशोषण विधि द्वारा प्राप्त करते हैं और कवक में भोजन के अवशोषण के लिए चुस्कांग पाया जाता है। भैया अवशोषण करना मतलब अवशोषित करेगा, उसके लिए जो है कवक में भोजन के लिए अवशोषण के लिए चुस्कांग पाया जाता है, जिससे चूस लेते हैं भोजन को। ओके, आइए चुस्कांग क्या होता है समझते हैं। परजीवी में पाए जाने वाली ऐसी विशिष्ट संरचना जो परपोषी में प्रवेश करके भोजन को अवशोषण करता है, उसी को बोला जाता है चुस्कांग, चूस लेना, ठीक है। भोजन को क्या करता है? चूस लेता है। आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब देखो भैया आ गया गर्लफ्रेंड वाली बात, गर्लफ्रेंड वाली बात आ गया है कि नहीं जी? मजा आ रहा है ना आप लोगों को पढ़ने में? बता दो पहले कमेंट करके बता दो भाई, समझ लो। ये जो होते हैं ना सहजीवी कवक, वैसे कवक जो अन्य जीवों के साथ सहजीवी संबंध बनाकर रहते हैं, सहजीवी कवक कहेंगे। सर जी हो कवक सहजीवी नहीं समझ में आया हमको, नहीं समझ में आया। नहीं कहते हैं मैं तेरे बिना अधूरा हूँ, तुम मेरे बिना अधूरी हो, इसी को कहा जाता है सह सह सहजीवी कवक। नहीं होता है गर्लफ्रेंड की जरूरत को बॉयफ्रेंड पूरा करता है और बॉयफ्रेंड की जरूरत को गर्लफ्रेंड पूरा करता है। सीधी बात समझो, दोनों के बिना एक दूसरे के लिए हम लोग क्या है, अधूरा है, है कि नहीं जी? आ? <laughs> जैसे अपना ही एग्जाम्पल ले लो भैया, अगर हम पढ़ा रहे हैं तो मेरा भी काम बन रहा है, मेरा भी, हमको भी पैसा आ रहा है। दूसरी बात, आप हमसे इसलिए जुड़े हैं ताकि आपको ज्ञान आ जाए, और ज्ञान आ जाएगा तो आपको भी फायदा और हमरो फायदा, तो इसी को बोलेंगे सहजीवी। इसलिए यहाँ आप समझा रहे थे, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला बात नहीं समझ में आया, हमको भी फायदा उनको भी फायदा, ठीक है। तो इसी को बोला जाता है सहजीवी कवक। जैसे उदाहरण के लाइकेन सेक, लाइकेन सेक के बारे में हम अभी आपको बताएंगे। माइक्रोलाइज, माइक्रो, माइक्राइजा, ठीक है, माइक्रो, माइक्रोराइजा कवक, ठीक है। अब देखो लाइकेन समझाते हैं, सेम उसी प्रकार से आप लोग समझ जाइएगा। देखो लाइकेन में होता है शैवाल, लाइकेन सेक जो होता है शैवाल और कवक होता है इसमें। अब देखो भैया इसमें क्या होता है, क्लोरोफिल पाया जाता है, लेकिन इस ओसरा के पास क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। लेकिन इसमें मूल जड़ नहीं होता, इसमें जड़ नहीं होता है, ये पूरा कर देता है, मूल जड़ इसमें पाया जाता है। अब कहेगा शैवाल क्लोरोफिल उपस्थित के कारण भोजन बना लेता है, तो शैवाल अगर क्लोरोफिल के कारण उपस्थित बना भोजन बनाएगा तो इसमें कवक क्लोरोफिल अनुपस्थित उपस्थिति के कारण भोजन नहीं बना पाता। इसमें होता है कवक क्लोरोफिल अनुपस्थिति के कारण ये भोजन नहीं बना पाता है। नोट्स, दोनों एक दूसरे से काम चला लेता है। जैसे कि एकरा पैर नहीं है, मतलब जड़ नहीं है तो ओकरा जड़ है, ओकरा एकरा में क्लोरोफिल है तो ओकरा में क्लोरोफिल नहीं है, इसलिए एक दूसरे के बिना अधूरा है। हम दूजे एक दूसरे के लिए अधूरे हैं। उसी प्रकार से दोनों एक दूसरे से काम चला लेते हैं, इसे ही सहजीवी संबंध कहते हैं। है कि नहीं जी, है कि नहीं? आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कवक की शारीरिक संरचना। शारीरिक संरचना, तो कवक का जो संरचना होता है तंतु, तन, तंतुमय, तंतुमय मतलब तंतुमय कैसे, धागे नुमा। क्या होता है भैया, धागे नुमा होता है। देखो कवक की संरचना तंतुमय होता है। अपवाद, कुछ अपवादों हो जाता है। इष्ट कवक, इसकी संरचना एक कोशिकीय होता है, ठीक है। अब कवक तंतु किसको कहेंगे सर, पतले पतले लंबे धागेनुमा तंतुओं से निर्मित होता है, जिन्हें हम लोग कवक तंतु कहते हैं। I hope ये चीज समझ में आ गया होगा आप लोग को। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं हम लोग कवक जाल, ठीक है, माइसीलियम जिसको बोला जाता है, कवक जाल को माइसीलियम बोला जाता है। तो कवक जाल जो होता है बेटा, कवक जाल जो होता है कैसा होता है, कवक जाल जो होता है, कवक जाल जो होता है इस प्रकार से होता है। ये क्या हो गया, कवक जाल हो गया। क्या हो गया, कवक जाल हो गया। ये क्या हो गया, कवक जाल। ये क्या हो गया, कवक तंतु हो गया, कवक तंतु हो गया।
ठीक है, ये क्या हो गया? कवक जाल हो गया। देखो, जब कवक तंतु जाल, कवक तंतु जाल या समूह में पाए जाते हैं तो उन्हीं को कवक जाल या माइसीलियम कहते हैं। जब समूह में पाया जाता है, समूह में पाया जाता है तो उसको कवक जाल कहते हैं। आई होप ये चीज समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, आगे कवक की कोशिका भित्ति, कवक की कोशिका भित्ति, कवकों की कोशिका भित्ति काइटिन एवं बहुशर्करा की बनी होती है। पादप की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज का बना होता है, जबकि कवक की बात आए, कवक की कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति, भित्ति जो है किस चीज की बनी होती है? भित्ति जो है किस चीज की बनी होती है? काइटिन। किस चीज की? काइटिन की बनी होती है। किस चीज की? काइटिन की। एवं काइटिन एवं शर्करा, एवं शर्करा होता है ना, बहु शर्करा, ठीक है, क्या होता है? बहु शर्करा, ठीक है, शर्करा, बहु शर्करा से बनी होती है। और पादप की कोशिका, कोशिका जो कोशिका भित्ति जो बनी होती है सेल्यूलोज से बनी होती है। किस चीज से भैया? सेल्यूलोज से बनी होती है। ओके, आ जाओ आगे हम लोग बढ़ते हैं। कवक में भैया भोजन संग्रह क्या होता है? संग्रह का मतलब स्टोर, क्या होता है? स्टोर। अब देखो कवक में भोजन संग्रह के लिए ग्लाइकोजन होता है, ठीक है। कवक में भोजन संग्रह मतलब स्टोर समझते हैं ना, स्टोर करना। संग्रह के लिए क्या होता है? ग्लाइको, क्या होता है? ग्लाइकोजेन, ग्लाइकोजेन होता है। और भैया हो पादप में, पादप में क्या होता है भोजन संग्रह के लिए? स्टार्च, स्टार्च, स्टार्च समझते हैं ना, जो मंड जिसको बोला जाता है, मंड के रूप में पाया जाता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं इसमें कवक में जनन मतलब रिप्रोडक्शन इन फंगी, ठीक है। तो कवक में तीन प्रकार के जनन होते हैं, तीनों विधियों द्वारा जनन होता है। कौन कौन? कायिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन, मतलब vegetative, vegetative reproduction, asexual reproduction या तीसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। कायिक प्रजनन हम लोग सबसे पहले समझ लेते हैं, आ जाओ। कायिक प्रजनन, इस विधि में कवक तंतु से अलग होकर अलग हुए भाग टुकड़ों से नए कवक का निर्माण कर लेता है, जिसे कायिक जनन कहते हैं। भैया हो ऐसन वाला हम आपको पढ़ाए थे ना पहला अध्याय में, यहां से टूटा, ठीक है, यहाँ से टूटा, दोसर कवक बन गया। तो कायिक का जो है, कायिक जनन तीन प्रकार का होता है, खंडन, मुकुलन और बहुखंडन। तो तीनों हम लोग समझ लेंगे। आइए आइए खंडन समझ लेते हैं। यह विधि से कवक जाल युक्त में पाए जाने वाले पाए जाते हैं, जिसमें प्रत्येक खंड एक नए कवक के रूप में विकसित हो जाता है। मान लिया जाए ये क्या है, ये क्या है, कवक है, ये क्या है, कवक तंतु है और कवक जाल, ठीक है, कवक जाल युक्त में पाए जाने वाले प्रत्येक खंड से, प्रत्येक खंड से क्या कर लेते हैं, नया, मतलब नया कवक बना लेता है, कवक तंतु बना लेता है, नया नया कवक कवक तंतु बना लेता है, ठीक है। जैसे उदाहरण के लिए हो गया बोसिडियो माइको माइसिटीज, ठीक है, बोसिडियो माइसिटीज। ओके, आगे हम लोग देख लेते हैं इसमें, आगे देख लेते हैं हम लोग मुकुलन। मुकुलन में क्या होता है, इस विधि में जनन एक कोशिकीय कवक होते हैं, जैसे कि ईस्ट में पाया जाता है। इसके शरीर की सतह से अधिवृत्त, इसके शरीर से सतह से एक अधिवृत्त बन जाता है इस तरह के ये, और धीरे धीरे ये क्या होता है, टूट जाता है और टूटने के बाद संतति का निर्माण हो जाता है। अधिवृत्ति विकसित होता है जिसे कलिकाएं, जैसे कि इस तरह से हम बता रहे हैं, ये ये जो है कलिकाएं, ये क्या हो गया, कलिकाएं, कलिका या मुकुलन कहा जाता है। और इस मुकुलन में, इस मुकुलन विधि में नए कवक का निर्माण होता है। इसमें क्या होता है, मुकुलन में नए कवक का निर्माण होता है। अगर बात करें हम लोग, अब देखो यहाँ पे ये क्या हो गया, कलिकाएं, ये क्या हो गया, कलिकाएं, ये जो है टूटती है। अब ये जो है टूटती, इसमें क्या होता है, केंद्रक होता है, इस ये क्या होता है, केंद्रक होता है। और इसमें क्या पाया जाता है, कोशिका द्रव, ये क्या पाया जाता है, कोशिका द्रव, ठीक है। इसमें क्या पाया जाता है, कोशिका द्रव, कोशिका द्रव, ठीक है, कोशिका द्रव। ये क्या होता है, धीरे धीरे जो ये वाला भाग टूट जाता है। ये टूटने के बाद जो है केंद्रक थोड़ा इधर भी चला जाता है, पहले एक ही बार में नहीं टूट जाता है, टूटने के बाद इधर चला जाता है। ये जो है फिर नया संतति बन जाती है, नया कवक बन जाएगा, नया कवक बन जाएगा, ठीक है, कवक का निर्माण हो जाता है। बस मुकुलन विधि से ही इसको समझना। ओके। <clears throat> नहीं है, चलिए भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे देख लेते हैं हम लोग। ये देख लो, विखंडन, विखंडन कोशिका विभाजन, इस प्रकार के जनन कवक जाल रहित, कवक जाल रहित, कवक जाल मैंने आप लोग को बताया था ये तंतुमय होता है, क्या होता है, तंतुमय होता है। इसमें जो है इसमें कवक कोशिका सुनियोजित टिका सुनियोजित सुनियोजित से कोशिका विभाजन करती है, मतलब एक तरफ से विभाजित करती है तथा नए कवक का निर्माण करती है। देखो ये क्या है, कवक है, और इसमें ये क्या है, केंद्रक है। सबसे पहला काम क्या होता है, इसमें केंद्रक का विभाजन होता है। क्या होता है, केंद्रक का विभाजन होता है, और केंद्रक विभाजन होने के बाद ये दो भाग में बट जाता है और क्या होता है, नया कवक का निर्माण होता है। इसमें कोशिका भित्ति का भी निर्माण होता है। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं अलैंगिक जनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। कवक में अलैंगिक जनन मतलब किसके द्वारा होता है, कवक में अलैंगिक जनन अलैंगिक बीजाणु के द्वारा होता है। ठीक है, लैंगिक जनन मैंने आप लोग को बता दिया था। <clears throat> अब अलैंगिक जनन के बारे में हम लोग समझते हैं। कवक में अलैंगिक जनन जो होता है एक चल बीजाणु होता है, एक अचल बीजाणु होता है। ठीक है, इस ट्वेल्थ में इसका बड़का टॉपिक है, ध्यान दीजिएगा। ये जो चल बीजाणु होता है ये क्या होता है, गतिशील होता है। अचल बीजाणु जो होता है गतिहीन होता है, मतलब इसमें गति नहीं होता है। नोट करके लिख लीजिएगा, स्पायरोजियो जियोस्पोर, ठीक है, स्पायरोजियोस्पोर बीजाणु धन्य बीजाणु में बीजाणु का निर्माण अंतर्जात, अंतर्जात मतलब अंदर, अंतर्जात मतलब अंदर, अंतर्जात मतलब अंदर में होता है, जो प्राय फाइटोकोमाइसिटीज में पाया जाता है जाता है। यह एक प्रकार का कवक होता है। स्पायरोजियोस्पोर या बोलिए बीजाणु धन्य, ठीक, क्या बीजाणु धन्य बीजाणु में बीजाणु का निर्माण होता है जो अंतर्जात होता है, मतलब अंदर होता है, जो प्राय फाइकोमाइसिटीज, फाइकोमाइसिटीज में पाया जाता है और ये एक प्रकार का कवक होता है। आगे हम लोग समझते हैं कोनेडिया। कोनेडिया क्या होता है भाई? कोनेडिया अलैंगिक बीजाणु होते हैं, अलैंगिक बीजाणु है जिसका निर्माण बहिर्जात होता है। बहिर्जात मतलब क्या होता है, बाहर होता है। क्या होता है, बाहर होता है। क्या होता है भैया हो, बाहर होता है। पेनिसिलियम में कोनेडिया बनता है। किसमें बनता है, पेनिसिलियम में कोनेडिया बनता है। और पेनिसिलियम क्या है, ये कवक है। और बेसिडी बेसिडियो माइसिटीज, ठीक है, बेसिडियो माइसिटीज कवक वर्ग के कवक में अलैंगिक बीजाणु नहीं हो बनते हैं। याद रखिएगा, कोनेडिया में आपने क्या सीखा, कोनेडिया जो होता है लैंगिक बीजाणु है जिसका निर्माण बहिर्जात होता है, मतलब बाहर होता है। और पेनिसिलियम में कोनेडिया बनता है, और पेनिसिलियम क्या है, एक कवक है। और बेसिडियो, ठीक है, बेसिडियोमाइसिटीज, नाम देखो, बेसिडियोमाइसिटीज कवक वर्ग में कवक में जो है अलैंगिक बीजाणु होता ही नहीं भैया।
आ जाओ भाई, अब हम लोग समझते हैं कवक में लैंगिक लैंगिक जनन। कवक में लैंगिक जनन, कवक में लैंगिक जनन तीन चरण में होता है। आई लैंगिक जनन जो होता है तीन चरण होता है कवक में। अब कैसे हो देखिएगा, प्लाज्मो प्लाज्मोगेमी जीव द्रव जीव द्रव का संलयन होता है और कैरियोगेमी केंद्रक का संलयन होता है, मिलन होता है। अर्धसूत्रण मतलब गुण सूत्रणों का गुणसूत्रों का विभाजन होता है, ठीक है। नोट करके आप लोग लिख लीजिएगा, लैंगिक जनन में युग्मक का होना आवश्यक है, इसलिए इसे लैंगिक जनन की इकाई कहा जाता है। लेकिन कवक में युग्मक नहीं बनता है, परंतु कवक तंतु युग्मक की तरह कार्य करता है। जो कवक तंतु होता है वो युग्मक के तरह कार्य करता है। याद रखना है, लैंगिक जनन में युग्मक का होना आवश्यक है, इसलिए इसे लैंगिक जनन की इकाई कहते हैं। लेकिन भैया हो, कवक में जो है युग्मक नहीं बनता है, तो अब कैसे होगा? काहे कि उसमें कवक तंतु जो होता है, कवक तंतु जो होता है, कवक तंतु जो होता है किसके, कवक तंतु जो होता है युग्मक की तरह कार्य करता है। ओके, आ जाइए एक एक करके हम लोग समझ लेते हैं। अब देखो यहाँ पे जो है प्लाज्मोगेमी, प्लाज्मोगेमी जीव जीव द्रव का संलयन, ये क्या हो गया भाई, कवक तंतु ए ले लिया और कवक तंतु बे ले बी ले लिए। अब ये क्या है, केंद्रक है। मैं ये ड्राइंग खुद से किया हूं, ठीक है, ताकि आप लोग को समझा सकूं। यहाँ पे ड्राइंग करते तो ऐसे दो घंटा हो गया, पता नहीं कितने घंटा का होता, इसलिए मैंने पहले ड्रॉ कर रखा था। चलो भाई समझ लेते हैं। <clears throat> जीव द्रव का संलयन, ये क्या होता है, जीव द्रव होता है इसमें, ठीक है। सबसे पहले क्या होगा, ये दोनों मिल जाएगा, और मिलने की प्रक्रिया जो होता है, पहले जीव द्रव मिलता है, मतलब मैंने क्या बताया, जीव द्रवों का संलयन पहला प्रक्रिया, मतलब प्लाज्मोगेमी में जीव द्रवों का संलयन, मतलब जो जीव द्रव होता है वो मिल जाते हैं। वही भाषा यहाँ यहाँ पे लिखे हैं, जब दोनों कवक तंतु युग्मक एक दूसरे के पास आते हैं तो इसके जीव द्रव का संलयन होता है, उसे ही प्लाज्मोगेमी जीव द्रव संलयन कहते हैं। यहां तक समझ में आया? एक एक कर दिए, नहीं तो एक बार समझाते आप लोग को नहीं समझ में आता। आ जाइए उसके बाद सर कैरियो कैरियोगेमी मतलब क्या होगा, अब क्या होगा भैया, केंद्रक का संलयन होगा। यहां तक आप लोग समझ गए, प्लाज्मोगेमी तक समझे। प्लाज्मोगेमी के बाद एक केंद्रक बन जाता है, इसमें क्या होता है, दो केंद्रक, ये देखो दो केंद्रक है ना, अब ये क्या हो जाएगा, केंद्रक मिल जाएगा, मतलब केंद्रक का क्या हो जाएगा, संलयन हो जाएगा। और ये क्या होता है, द्विगुणित सिनकैरियोन हो जाएगा, द्विगुणित सिनकैरियोन हो जाएगा, मतलब प्लाज प्लाज्मोगेमी के बाद दोनों केंद्रक का संलयन हो जाता, मिलन हो जाता, इसे ही कैरियो कैरियोगेमी कहा जाता है। इसमें द्विगुणित सिन सिनकैरियोन का निर्माण होता है, सिनकैरियोन कैरियोन का निर्माण होता है। ओके, ये हो गया। आई होप ये चीज समझ में आया। आगे हम लोग समझते हैं अर्धसूत्रण। <clears throat> गुणसूत्रों का विभाजन, मानव में गुणसूत्रों की संख्या, मानव में मैंने बता रखा है आप लोग को, मानव में गुणसूत्रों की संख्या, गुणसूत्रों की संख्या, गुणसूत्रों की संख्या 46 होता है, तेईस फीमेल में, जरा ओकरा में। सिनकेरियो, सिनक्रियोन के में अर्धसूत्रण विभाजन होता है, जिसे अगुणित लैंगिक बीजाणु का निर्माण होता है। देखो ये क्या है, द्विगुणित सिनक्रियो कैरियोन टू एन है, यहाँ पे क्या होगा, अर्धसूत्रण का विभाजन होगा, मतलब यहाँ पे था टू एन, तो यहाँ पे क्या हो गया, अगुणित टू एन हो गया, अगुणित दो भाग में बट गया, मतलब यहाँ पे बना द्विगुणित सिन कैरियोन बना, एक बन गया, और ये जो है अर्धसूत्रण विभाजन होगा तो ये दो भाग में बट जाएगा, अगुणित हो जाएगा, मतलब ये, ये जो है अगुणित ये हो एन हो गया, ये भी अगुणित गुणित एन बन गया, अलग अलग भाग में बन गया। और ये जो है धीरे धीरे करके क्या करता है, बीजांड का निर्माण करता है, धीरे धीरे बनते हुए बीजाणु का निर्माण हो जाता है। किस चीज का, बीजाणु का निर्माण हो जाता है। ओके, समझ में आया आप लोग को? आगे बढ़ते हैं। <clears throat> कवकों का वर्गीकरण, कवक जाल के आकारिकी मतलब आकार के बीजाणु बनने तथा फलन काय बनने के आधार पर कवक को चार भागों में बांटा गया। का हो दादा, <laughs> पूरा का पूरा एक एक पॉइंट नहीं छोड़ेंगे, समझ में आ रहा है ना? बोले थे ना, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक नहीं छोड़ेंगे। कुछ लोगों को लगा होगा भैया शॉर्टकट में खींचेंगे, नहीं, पूरा पूरा चीज पढ़ना है। <clears throat> देखो अब इसको समझना, इसको हम हालांकि इसको आराम से समझाते हैं। फाइकोमाइसिटीज, नाम देखो, फाइकोमाइसिस, माइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, वेसिडो, वेसिडियोमाइसिटीज और ड्यूटीरो, ड्यूटीरोमाइसिटीज। जो फाइकोमाइसिटीज जो होता है शैवालीय कवक होता है, निम्न श्रेणी के कवक होते हैं। ये जो एस्कोमाइसिटीज जो होता है थैलीनुमा कवक होता है, और बीसीडीओ, ठीक है, बीसीडीओ माइसिटीज जो होता है गदाकार कवक होता है, और ड्यूटीरो, ठीक है, ड्यूटीरोमाइसिटीज जो होता है अपूर्ण कवक होता है, अपूर्ण कवक होता है। आइए हम लोग सब एक एक के बारे में समझ लेते हैं। फाइकोमाइसिटीज कवक ये निम्न श्रेणी के कवक होते हैं जो जलीय आवासों में सरी, गली, लकड़ी, नम स्थानों तथा सीलन भरे स्थान पे पाया जाता है। ये कौन? फाइकोमाइसिटीज।
ओके, कवक जाल, ये क्या हो गया भैया, कवक जाल हो गया। अब देखो अपघटी, अप अपटीय मतलब जिसका पट ना हो, गोल होता है, अपटीय। अशाखित मतलब जिसका कोई शाखा नहीं हो। बहुकेंद्रीय, इसमें जो है बहुत सारे केंद्र होगा, देख रहे हैं ना, बहुत सारे केंद्र होगा। ये हो गया कवक जाल हो गया। अशाखित मतलब शाखा में विभाजन नहीं, अपटीय मतलब पटहीन होता है, बहुकेंद्रक मतलब एक से अधिक केंद्रक होता है, और इसमें जो है फलन काय का निर्माण नहीं होता। आगे देख लो, आगे देख लेते हैं एस्कोमाइसिटीज, ये सामान्यतः थैलीय कवक कहा जाता है, जो एक कोशिकीय जैसे ईस्ट एवं बहुकोशिकीय जैसे पेनिसिलियम में होता है। कवक जाल जो होता है इसका पटीय होता है, शाखित एवं कवक जाल युक्त होता है। चारों के एक जगह लेके हम लोग समझ लेते हैं, ज्यादा टे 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 भे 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 से बढ़िया है, एक ही बार समझ लो, ज्यादा कुछ है नहीं। इसको आप लोग लिख लीजिएगा। <clears throat> फाइकोमाइसिटीज जो होता है पट रहित होता है, ये जो है पटयुक्त, पट रहित जिसमें पट होता है, ठीक है, पट रहित पट होता है ना, मीनिंग पट रहित पटयुक्त, पट नहीं रहता है, ठीक है, पट नहीं रहता है। ओके, अब समझ लो, फाइकोमाइसिटीज कवक जाल पट रहित नहीं होता है, इसमें अलैंगिक बीजाणु होता है। अलैंगिक बीजाणु, अलैंगिक बीजाणु में देखा जाए तो ये स्पोरो, स्पोरोजियो, स्पोरोजियो स्पोर्स, ठीक है, स्पोरोजियो स्पोर्स होता है इसमें, ठीक है, समझ लीजिए। और लैंगिक बीजाणु में जाइगो स्पोरस होता है, और उदाहरण के लिए जाइसोपस, समझ में आया। यही सब चीजें हैं ही, ये दोनों तो पढ़ाई दिए था। वेसिडियो माइसिटीज ये पटयुक्त होता है, इसमें अलैंगिक बीजाणु नहीं होते हैं, और इसमें लैंगिक बीजाणु होते हैं जो बीसीडियो स्पोरस होते हैं। उदाहरण के लिए आप लोग समझ सकते हैं एगोरिक्स। <clears throat> ओके, ड्यूटी रोमाई रोमाइसिटीज जो होता है पटयुक्त होते हैं, इसमें पट नहीं होते, आ, पट सॉरी पट होते हैं। और ये जो है अलैंगिक बीजाणु कोनिडिया में पाए जाते हैं, अलैंगिक बीजाणु जो होते हैं इसमें कोनिडिया में होते हैं, और इसमें जो है लैंगिक बीजाणु अनुपस्थित रहता है। अल्ट्रानेरिया होता है, ये जो है उदाहरण के लिए आप लोग समझ लीजिएगा अल्ट्रानेरिया, इससे ज्यादा इसमें समझाने की जरूरत नहीं है। आइए आगे, पादप जगत अब हम लोग समझेंगे। पादप जगत, प्लांट किंगडम की जी, समझ में आ रहा है ना, आ जाओ। बहुकोशिक <clears throat> बहुकोशिका यूकैरियोटिक तथा प्रकाश संश्लेषी जीवों को पादप कहा जाता है। जो बहुत सारे कोशिका होता है उसको क्या कहेंगे, बहुकोशिकीय। यूकैरियोटिक जिसमें केंद्रक जो है स्पष्ट रूप से होता है, तथा प्रकाश संश्लेषी जो जीव पादप जो होते हैं कहलाता है, वो क्या कहलाता है? पादप कहलाता है। पोषण के आधार पर पादप जो है क्या है भैया? स्वयंपोषी है। लेकिन नहीं मानेंगे सर, सब जो है, सब जितने भी पेड़ पौधा है ना, सब जो है स्वयंपोषी नहीं होता है। सर हम तो दसवां तक पढ़े थे, स्वयंपोषी होता है पेड़ पौधा। नहीं जी, नहीं जी, अब आपको पढ़ाते हैं ना, पादप प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन तैयार करते हैं, अतः इन्हें प्रकाश संश्लेषी कहा जाता है। प्रकाश संश्लेषी का घटक क्या क्या है भैया? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से? CO2, वायु से, जल जड़ से, वायुमंडल से, सूर्य प्रकाश और क्लोरोफिल पत्तियों से निकाल के ये अपना भोजन बना लेता है। कहेंगे सर अभी आप बोले कि सब पेड़ पौधा जो है क्या होते हैं, स्वयंपोषी नहीं होते हैं। सर बताइए ना, अमरबेल का नाम सुने हैं? अमरबेल होता है स्वयंपोषी, वो दूसरे पे चढ़ के अपना भोजन बना लेता है, भोजन खा लेता है, है कि नहीं? देखो आगे हम बताते हैं आप लोग को। अब बाद में है, कुछ पादप विषमपोषी होते हैं। विषमपोषी अर्थात पोषण के लिए किसी दूसरे जीव पर निर्भर रहते हैं, जैसे अमरबेल या अमरलत्ता। हई वाला जो है ना, केकरो पे फेंक दीजिएगा लतरर लतरर लतररे रह जाता है, मतलब बहुत सारा हो जाता है, समझे? ये क्या है? अपवाद है। तो आज से याद रखना, कोई बोले ना कि भैया पेड़ पौधा जो है परपोषी होता है, स्वयंपोषी होता है या विषमपोषी होता है, कहिए दोनों होता है। कहिएगा कैसे? तो वो कहिएगा उनको एगो बात बताओ, कहेगा का, कहिएगा अमरबेल जो है वो कैसे होता है, कौन सा पोषी होता है उसमें? कहेगा अरे वाह, तुम तो गजब की जानकारी दे दी यार, विषम पोषी होता है, वो काहे कि दूसरे पे आश्रित रहता है, है कि नहीं? आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं। देखो विषम पोषी पादप जो होते हैं, परजीवी पादप, कीट भक्षी पादप और मृतजीवी पादप। अब देखो परजीवी दूसरे पे आश्रित रहने वाले पादप को परजीवी, कीट भक्षी जो कीट खाता है पौधा उसको कीट भक्षी, मृतजीवी जो मृतजीवी पे आश्रित रहता है पेड़ पौधा उसको मृतजीवी पादप कहते हैं। आइए एक एक करके हम लोग समझ लेते हैं। आ जाओ भाई, ये हो गया ऐसे पादप जो पोषण, पहले हम लोग समझ रहे हैं परजीवी, ऐसे पादप पोषण के लिए अन्य जीवित जीवित पादपों पर निर्भर रहता है उसे हम लोग परजीवी पादप कहते हैं, जैसे अमरबेल हो गया, ठीक है। आगे देख लो, अब कीट कीट भक्षी पादप, ऐसे पादप जो अधिकांश रूप से विषमपोषी होते हैं, जैसे कि और कीटों को भक्षण करते हैं, भक्षण मतलब खाता है, खाता है, ऐसा पेड़ पौधा होता है। घटपर्णी नाम सुने हैं ना जी, घटपर्णी, ड्रोसेरा, ठीक है, ड्रोसेरा। <clears throat> निफेथस, निफेथंस, ठीक है। ये जो होता है ना, क्या करता है, कीट उठाता नहीं, अपन मुँह बंद कर लेता है। ये देख रहे हैं ना, काटानुमा अपन मुँह बंद कर लेता है, मतलब कीट को खाता है, कम कम खाता है लेकिन खाता है ये लोग, ठीक है। जब इसको प्रकाश संश्लेषण नहीं मिलता है तब खाता है। ओके, आ जाओ भाई, आगे हम लोग देखते हैं मृतजीवी पादप। मृत कार्बनिक पदार्थ आ, <clears throat> पोषण के लिए, पोषण के लिए, आ, पोषण करने के लिए पादप को मृत जीव पादप कहते हैं। मृत कार्बनिक पदार्थ से पोषण करने वाले पादप को मृत जीवी पादप कहते हैं, जैसे मोनोस्ट्रोपा। ये देख रहे हैं ना, ये क्या है भैया, मोनोस्ट्रोपा, जंगल वगैरह में मिल जाएगा, झाड़ी में मोनोस्ट्रोपा। जहाँ आप देखिएगा गाछ वृक्ष जल गया उसी से निकल जाता है, मोनोस्ट्रोपा बोला जाता है उसको। आइए आगे हम लोग देखते हैं। अब देखो कोशिका भित्ति भैया, सेल वॉल पढ़ते हैं। पादपों में, पादपों में देखा जाए तो कोशिका भित्ति जो ये वाला मोटा वाला रेर देख रहा है ना भैया, हो ये दिख रहा हो, कहेंगे जी सर एकदम दिख रहा है। ये रेड वाला जो हम घेर रहे हैं ना, ये चाउमीन बर्गर नहीं है, ठीक है, कोशिका सेल है, ठीक है। तो ये वाला जो है यही क्या है, कोशिका भित्ति, न्यूक्लियस भी होता है इसमें, ठीक है। उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा नहीं करना, चरने, करने वाले हैं। क्लोरोप्लास्ट भी होता है, ठीक है, साइटोप्लाज्मा भी होता है। <clears throat> चलो अब हम लोग समझते हैं पादपों के, पादपों को कोशिका भित्ति प्राय सेल्यूलोज की बनी होती है। पादपों की जो कोशिका होती है वो किस चीज का बना रहता है, सेल्यूलोज, ठीक है, सेल्यूलोज की बनी होती। किस चीज की, सेल्यूलोज की बनी होती है। कोशिका भित्ति पादप के चारों ओर से मोटी आवरण बोले तो परत में परत पाई जाती है, जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। समझ में आया जी? गर्मी के दिन मा चार महीना मा। हम्म। चलो भाई पानी खत्म हो गया, लेकिन इधर है एक बोतल, एक लीटर तो पी गए पढ़ाते पढ़ाते। <laughs> हम्म। आ जाओ भाई, समझ में आया भाई, आ जाओ आगे हम लोग बढ़ते हैं। <clears throat> प्रजनन रिप्रोडक्शन पढ़ लेते हैं। पादप जनन में जो है दोनों विधियों से होता है, मतलब लैंगिक जनन भी होता है और, और लैंगिक जनन दोनों होता है। पादप में जनन की जो है दोनों विधियां होती है, मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब देखो ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो गया, जैसे मेल का स्पर्म आएगा और यहाँ पे फीमेल का भी स्पर्म लिख दिया बकलेल, यहाँ पे क्या होना चाहिए, फीमेल एग आएगा, ठीक है। यहाँ पे जायगोट का निर्माण करेगा, दोनों मतलब फर्टिलाइजेशन होगा, जायगोट का निर्माण होगा, फिर एम्ब्रियो का निर्माण होगा, फिर आएगा आपका बच्चा बेबी, ठीक है, इसको कहेंगे लैंगिक जनन। इसमें क्या आया, भैया और भाभी दोनों आई, लैंगिक जनन में भैया और भाभी दोनों आई तब न भतीजवा का जन्म हुआ। तो इसी को कहा जाता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, मतलब मेल और फीमेल दोनों आई। ओके जी, अब देखो भाई साहब यहाँ पे देखते हैं अलैंगिक जनन, एकरा में मेल फीमेल नहीं रहता है, एक ही जीव रहता है। अब देखो भैया क्या होता है, इनका पार्ट पुर्जा थोड़ा थोड़ा टूट जाता है और टूटने के बाद जो फिर वो अपना एक नया संतति बन जाता है, उसी को अलैंगिक जनन, सीधी भाषा में समझो। ओके आ जाओ। पादपों में दो पीढ़ी पाई जाती, पादपों में दो पीढ़ी पाई जाती, एक बीजाणु भिच्छद विच्छद पीढ़ी और युग्मक भिच्छद पीढ़ी। ये दोनों पीढ़ियां एक दूसरे के एकांतर मतलब एक तरफ से क्रम में आए, आते हैं, जिसे पीढ़ी एकांतर कहते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखो अब यहाँ पे नॉर्मल से हम लोग समझ लेते हैं एक पीढ़ी में कैसे। देखो ये क्या है, परागकण है और भ्रूणकोश है। परागकण में लघु बीजाणु होता है और भ्रूणकोश गुरु बीजाणु हुआ। ये नर युग्मक, ये नर युग्मक भिक्ष होता, भिच्छ होता है और ये मादा युग्मक भिच्छ होता है। तो यहाँ से नर युग्मक आया, यहाँ से मादा युग्मक आया, तो युग्मकों का यहाँ पे क्या हो गया, निर्माण हो गया, जायगोट का निर्माण हो गया। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे जंतु जगत का परिचय। चलो भाई अब हम लोग जो हैं तीन चार पढ़ लिए हैं, चार पढ़ लिए, अब पांचवा है। ओके आ जाओ। बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक एवं विषमपोषी जीवों का जंतु कहा जाता है। देखो बहुकोशिकीय, बहुत सारे कोशिका, यूकैरियोटिक जिसमें स्पष्ट रूप से केंद्रक हो, ओके जी, केंद्रक हो, विषमपोषी जीवों को जंतु कहा जाता है, विषमपोषी जीवों को जंतु कहा जाता है। अब देखो हम लोग जगत एनिमिलिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। जगत एनिमिलिया की वही हो गया, जीवों में कोशिका भित्ति नहीं होती, कोशिका भित्ति नहीं होती। जंतुओं में कोशिका झिल्ली होती है, जंतुओं में कोशिका झिल्ली। यहाँ से एक एक पॉइंट समझ लीजिए। जगत एनिमिलिया में जीवों में कोशिका भित्ति नहीं होती है, जंतुओं में कोशिका झिल्ली पाई जाती है। कोशिका झिल्ली लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। ये चीज समझ में आया। आइए पोषण हम लोग समझ लेते हैं। हम लोग पढ़ क्या रहे, जगत एनिमिलिया पढ़ रहे हैं, ठीक है, एनिमिलिया पढ़ रहे हैं। हालांकि ये अंतिम है आप लोग का, लेकिन इसके बाद हम लोग को वायरस भी पढ़ना है, समझे, वायरस वो पढ़ना है। चलो, जगत एनिमिलिया के अंतर्गत आने वाले जीव विषमपोषी होते हैं, प्राणी समभोजी। अब देखो भोजन के, भोजन को निगल कर खाने वाले को क्या बोलते हैं, प्राणी समभोजी कहलाता है। जैसे हम बताए थे आप लोग को मेढक, मनुष्य, अमीबा, ये सब क्या है, प्राणी समभोजी है। हम लोग मुंह में लेते हैं करके अंदर निकल जाते हैं। निगलने वाले को क्या बोला जाता है, निगलने वाले को बोला जाता है, क्या बोला जाता है, निगलने वाले को।
निगल कर, निगल कर, निगल कर खाने वाले को, खाने वाले को क्या बोला जाता है? प्राणी समभोजी, प्राणी समभोजी बोला जाता है। ओके, आ जाओ भैया आगे हम लोग आवास की बात करते हैं। इसका जगत एनिमिलिया के अंतर्गत आने वाले जीव जलीय एवं स्थानीय दोनों होते हैं। जलीय, जल में रहने वाले और स्थान में रहने वाले जगत एनिमिलिया के जीव होते हैं। आइए आगे हम लोग समझते हैं भोजन का संग्रह कहाँ होता है। जगत एनिमिलिया में भोजन का संग्रह कहाँ होता है? जगत एनिमिलिया के अंतर्गत आने वाले जीवन का भोजन संग्रह जो होता है ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन वसा के रूप में, ग्लाइकोजन वसा के रूप में होता है। आगे हम लोग देख लेते हैं प्रजनन। उच्च श्रेणी के जंतुओं में जनन की समस्या सामान्य लैंगिक जनन होती उच्च श्रेणी के, ठीक है, लेकिन निम्न श्रेणी के जो जंतु उसमें लैंगिक तथा अलैंगिक दोनों पाई जाती है। जैसे कि पोरीफेरा, पोरीफेरा में जो है लैंगिक तथा अलैंगिक जनन दोनों पाया जाता है। ओके, ये चीज समझ में आ गया। एनी हम लोग पढ़ रहे जगत एनीफिलिया, एनिमिलिया। <clears throat> आ, आ जाओ, अब हम लोग समझते हैं ये चीज आप लोग का जगत एनिमिलिया खत्म हो गया। अब आप लोग का आ गया क्या, वायरस। वायरस का भैया बात जानते हैं, वायरस जो कोरोना वायरस हुआ था, साला ये समझ में नहीं आता, वायरस दिखता तो है नहीं, दिखता तो है नहीं, लेकिन प्रभावित सबको करता है, है कि नहीं? इस दिखता है नहीं लेकिन प्रभावित सबको करता है। अर्थ देखो, वायरस अर्थ इसका वायरस का जो शब्द है लैटिन या ग्रीक शब्द से, ग्रीक के लैटिन ग्रीक शब्द का रूप है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है विष, जिसका अर्थ होता है विष वैसेला। अब देखो भैया ये जो है दामित्री इवानोवस्की, ठीक है, याद रखिएगा दामित्री इवानोवस्की अठारह सौ बिरानवे में तंबाकू मोजिक रोगजनक के रूप में इसे देखा, ठीक है। दामित्री इवानोवस्की जो है आ, सबसे पहले तंबाकू में जो खैनी वाला देखते, खैनी देखते हैं ना, खैनी वाला पत्ता, उसमें देखा कौन, दामित्री इवानोवस्की ने देखा कि भैया उसमें देखा कि जो पत्ते हैं ना, पत्ते में क्या हो रहा था, पीला पीला कलर का, पत्ते में क्या हो रहा था, पीला पीला कलर का, ठीक है, पत्ते में क्या हो रहा था, पीला पीला कलर का आ रहा था, ठीक है, ऐसे ऐसे करके ऐसे आगे हम पिक्चर दिखा देंगे, ठीक है। उसमें देखा क्या, उसमें देखा क्या, ये जो तंबाकू है इसमें क्या देखा, तंबाकू, तंबाकू इसका नाम में रख दिया तंबाकू मोजिके, मोजेक मोजेक मोजेक, इसमें देखा तंबाकू मोजेक, ठीक है। ये क्या है? तंबाकू मोजेक क्या है? वायरस है। क्या है? वायरस है, मतलब वायरस बोल दे तो वायरस किसको बोलते हैं? विषाणु को, ठीक है। देखा सबसे पहले अगर मैं बात करूं, सबसे पहले किसने देखा? ये दामित्री इवा, इवानोवस्की ने देखा, तंबाकू मोजिक रोगजनक के रूप में देखा और इन्होंने इसका नाम क्या रख दिया? विषाणु रख दिया, ठीक है। सबसे पहले पादप में देखा गया, ठीक है, तंबाकू में देखा गया। सबसे पहले जो वायरस विषाणु है किसमें देखा गया? तंबाकू में देखा गया। और सबसे पहले यही लेका <laughs> यही वैज्ञानिक देखा था। ओके, आ जाइए। ये जो देख रहे हैं टीएमयू तंबाकू <clears throat> वाला, जो अभी आप लोग को मैंने आप लोग को बताया, तंबाकू <clears throat> मो आ, मोजेक रोगजनक, मोजेक, ठीक है, तंबाकू मोजेक, ठीक है, मोजेक वायरस, ठीक है। देखो ये क्या होता है, इसमें आरएनए इनसाइड कैपिसाइड होता है और कैपिसाइड हो गया ये कैपिसमर्स हो गया। ये चीज आप लोग को नहीं बात समझना है, डायरेक्ट समझ, इसको टीएमवी वायरस भी कहा जाता है जिसमें आरएनए पाया जाता है, ठीक है। अब देखो इसको, ये था तो ये आप लोग को वायरस दिखा दिया, अब पिक्चर पे दिखाते हैं, ठीक है। एमवी वेजरिक, ठीक है, वेजरिक, एमवी वेजरिक आया, एमवी वेजरिक आया भैया, ये क्या किया, बोला खैनी देखा, बोला तंबाकू मोजक रोग को जो है इसने कैसे किया, देखा पेड़ पौधा में जो तंबाकू बोला, देखे बताए थे ना, ये क्या है, ये जो है तंबाकू मोजक, मोजक, तंबाकू मोजक रोग, रोग जिसको बोला जाता है T M B T sorry T M भी बोला जाता है, ठीक है। तंबाकू मोजक रोग टीएमबी से ग्रासित पादपों से ही पादपों की पत्तियों से संक्रमण रस प्राप्त किया जाता है। इसे जब स्वास्थ्य, या अब देखो इसमें की किया, अब यहाँ सीधे बात हम अपने मन से बोल देते हैं भैया, समझ लो, पहले पानी पी लेते हैं, ओके। आ, आ जाओ भाई, समझते हैं। ई की किया भैया, एम भी बेजरिक उन्नीस सौ अंठानवे में खैनी को देखा पूरा पे पत्ता पीला है, ये समझ गया भैया एकरा में तंबाकू मोजक रोग है। वो उसको पकड़ के लाया, पकड़ के लाया और क्या किया, और क्या क्या उसको रस निकाला, उसका रस निकाला और उसको क्या किया, रस को दोसर स्वस्थ पादप के पत्ता पे डाला। जैसे डाला उसने उस रस को तो संक्रमित जो है और बढ़ गया, मतलब संक्रमित दूसरे पत्ते को भी कर दिया।
अब देखो यहाँ पे वही चीजें लिखा हुआ, तंबाकू मोजक रोग टीएमबी से ग्रसित पादप से की पत्तियों से संक्रमण रस प्राप्त किया तथा इसे जब स्वस्थ पादप की पत्तियों पर डाला गया तो स्वस्थ पादप भी रोगग्रस्त हो गए। तरह, इस तरह से इन्होंने इस तरल रस को संक्रमण जीविका तरल कहा। इसने क्या किया? संक्रमण तरल जीविका <coughs> कहा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं एम भी स्टेनल, स्टेनले 1935 में, एम भी नहीं एम डब्ल्यू, ठीक है, एम डब्ल्यू, देखो नाम इधर याद रखना, एम डब्ल्यू, एम डब्ल्यू पहले, फिर डब्ल्यू एम आ गया, स्टेनले। स्टेनले ने वायरसों को क्रिस्टलीकरण किया, क्रिस्टलीकरण किया। विषाणु का आकार सबसे छोटा होता है, अर्थात बैक्टीरियल फिल्टर से भी छाना जा सकता है। मतलब विषाणु इतना छोटा होता है, इतना छोटा होता है, जो बैक्टीरियल फिल्टर होता है ना उसमें भी छका जाता है। न बताया आपको, ये तो दिखता नहीं है लेकिन हा, मार देता है कत्ता। कोरोना देखे हैं कोई? कोरोना वायरस जो भारत में फैला कोई देखा? नाक मुंह झाँप के रखते थे लेकिन कोई देखे जी नहीं ना, इतना होता है छोटा, किसी को दिखाई नहीं पड़ता है। वायरस के क्रिस्टल को रवा प्रोटीन, क्रिस्टल रवा या क्रिस्टल को ही बोला जाता है रवा, ठीक है। वायरस के क्रिस्टल प्रोटीन के बने होते हैं, किसके? प्रोटीन के बने होते हैं। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं अनुवांशिक पदार्थ के आधार पर वायरस का प्रकार। अनुवांशिक पदार्थ के आधार पर वायरस दो प्रकार का होता है, एक होता है डीएनए। अब डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। क्या होता है? डीएनए का full form deoxyribose nucleic acid. Okay, RNA का फुल फॉर्म क्या होता है? राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है, राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। ओके, आगे आते हैं हम लोग, डीएनए वायरस जो होता है, डीएनए वायरस जिसमें अनुवांशिक पदार्थ के रूप में डीएनए पाया जाता है उसे डीएनए वायरस कहते हैं। और आरएनए की बात करते हैं तो आरएनए वायरस जिसमें अनुवांशिक पदार्थ के रूप में आरएनए पाया जाता है उसे आरएनए वायरस कहते हैं। आगे हम लोग समझते हैं वितरण के आधार पे, वितरण के आधार पर <clears throat> वितरण के आधार पर वायरस के प्रकार। हम्म वितरण या जंतुओं में पाए जाने वाले, वितरण या जंतुओं में पाए जाने के आधार पर तीन भागों में बांटा गया, एक पादप वायरस, एक जंतु वायरस, एक जीवाणु भोजी वायरस। पादप पेड़ पौधे में पाए जाने वाले को क्या कहेंगे? पादप वायरस। जंतु में पाए जाने वाले वायरस को क्या कहेंगे? जंतु वायरस। और जीवाणु में पाए जाने वाले वायरस को क्या कहेंगे? जीवाणु भोजी वायरस।
भौजी वायरस नहीं, भोजी वायरस। ओके आ जाओ। पादप वायरस, वैसा वायरस जो पादप में संक्रमण करते हैं उसे पादप वायरस कहते हैं। जैसे टीएमवी वायरस, तंबाकू, तंबाकू वाला वायरस नहीं बताए थे, वही उसी का नाम है टीएमवी, टीएमवी, टीएमवी वायरस। ओके आ जाओ। जंतु वायरस, वैसा वायरस जो ज, वैसा वायरस जो जंतु प्राणियों में संक्रमण रोग उत्पन्न करता है उसे जंतु वायरस कहते हैं। इसमें उदाहरण के लिए लिए रिट्रो वायरस, क्या लिए? रिट्रो वायरस। आगे है जीवाणु भोजी वायरस, वैसा वायरस जो जीवाणु में संक्रमण करते हैं उसे जीवाणु भोजी वायरस कहते हैं। जीवाणु भोजी में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए द्विकुंडलित रूप में पाए जाते हैं। जीवाणु भोजी में मैंने आप लोगों को बताया ना, इसी तरह से आ, नहीं हो रहा, चलो भाई एक बार और बना देते हैं, हम बनाएंगे तो जरूर, चाहे जो हो जाए, ठीक है। चलो भैया, दिल है कि मानता नहीं, इस दिल पे किसका जोर है, कोई और छुए जा रहा है। द्विगुणित आठ के जैसन होता है, मतलब इसी तरह से चलता। बीजाणु भोजी में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए द्विकुंडलित, डीएनए क्या हुआ? द्विकुंडलित रूप में पाए जाते हैं। डीएनए द्विकुंडलित, द्विकुंडलित संरचना वाटसन क्रिक ने दिया था। किसने दिया था? वाटसन, वाटसन, वाटसन कैसन बेटा। <laughs> देखो ये वैज्ञानिक का नाम क्या है? वाटसन। वाट मीन्स क्या, सन मीन्स बेटा, वाटसन बेटा, ठीक है। चलो भाई कोई नहीं, ऐसे मजाक किया आप लोग से। डीएनए द्विकुंडलित संरचना वाटसन क्रिक ने दिया था, वाटसन क्रिक ने दिया था। वाटसन किक, किक बोले तो हम्म मारते हैं ना बाइक में। ओके तो आ जाओ भाई, ये डीएनए द्विकुंडलित है, ये डीएनए द्विकुंडलित है। ओके आ जाओ। अब देखो भाई, वायराइड्स, विरोध जिसको बोलते हैं, ये वायरस जो है सूक्ष्म होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, इसमें आरएनए पाया जाता है। इसमें क्या होता है? आरएनए पाया जाता है, जिसकी खोज जो किसने किया? टीओ डायनर ने किया। कब किया? 1971 में। ये ज्यादातर पोटेटो मतलब आलू का तबीयत खराब करता है, ठीक है, आलू में पाया जाता है। ये तुबियोर रोग कर होता है आलू में, ठीक है, तू तू यू बर रोग, ठीक है। आ जाओ भाई, ये पूरा का पूरा अध्याय आप लोग का कंप्लीट हो गया फाइनली, और मैंने कोशिश किया और आप लोग का ख़त्म भी कर दिया। आप लोग का कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा आ रहा था, हाँ, लेकिन तीसरा अध्याय तभी कंप्लीट करेंगे जब तक नहीं इस वीडियो को पूरा का पूरा शेयर कर दो, पूरा हंगामा मचा दो। तो इसी तरह से आप लोग के लिए हम one shot video लाते रहेंगे। शर्त यही है कि आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। अपनी गर्लफ्रेंड भौजी उजी को भेजते रहे, भौजी नहीं तो भैया को भेज दीजिए ताकि देखे, और पूरा biology का सिलेबस कंप्लीट कराएंगे, लेकिन टेंशन नहीं लेना है, ओके। जब भी आएंगे एगो पूरे अध्याय ले जाएंगे, ओके। तो भाई इस वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर लेना, और बाकी आप लोग हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। कहोगे कैसे सर, इंस्टाग्राम आईडी है, देखो Pankaj Study Centre टाइप करना इंस्टाग्राम में, उस पर क्लिक करना, Pankaj Study Centre से फॉलो सिर्फ हम ही है, ओके। तो वहाँ से जाके फॉलो कर लेना, दोनों दोनों आईडी को फॉलो कर लेना, ओके। तो वही इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आप लोग को अगर लगे कुछ छूटा है तो कमेंट करना, मेरे हिसाब से मैंने कुछ नहीं छोटा है, इसमें छोड़ा है, ठीक है। आप लोग कमेंट ज़रूर करना। बाकी मिलते हैं एक और नए चैप्टर को लेके, तब तक के लिए आप लोग इसको दो तीन बार रिवीजन मारिए, रिवीजन मारिए, पूरा खत्म। चलिए तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।